गुड इवनिंग हमारे Class-12 के प्यारे बच्चों। आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग का प्रोज का पांचवा चैप्टर चल रहा है Indigo. आज हम लोग इस चैप्टर का फुल हिंदी एक्सप्लेनेशन देखेंगे, मीन्स सम्पूर्ण हिंदी व्याख्या देखेंगे, जिसमें प्यारे बच्चे आपको एक एक वर्ड की मीनिंग बताते हुए हम लोग विस्तार से इस चैप्टर के बारे में चर्चा करेंगे, ताकि आपको दोबारा इस चैप्टर को पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े। तो प्यारे बच्चे इसलिए एक लंबी मैराथन क्लास चलने वाली है जो आपकी ढाई से तीन घंटे की हो सकती है। तो इसलिए जब तक आज आपकी क्लास चले तब तक आप अपने दिमाग को कंसंट्रेट करके केवल हमारी बात ही पर ध्यान देंगे। ऐसा नहीं कि सर जी यहां पर पढ़ा रहे हैं और आप कहीं किसी और दुनिया में खोए हुए हों, तो भैया ऐसा काम चलने वाला नहीं है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अभी तक आपका इंग्लिश का सिलेबस कहां तक पहुंचा है। तो प्यारे बच्चे अभी तक आपका प्रोज का चार चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है और इस पांचवें चैप्टर की हिंदी समरी करा चुके हैं और आज की क्लास में इस चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन भी क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। और पोएट्री वाले सेक्शन में प्यारे बच्चे आपकी पहली पोएम करा चुके हैं, विस्तार में भी आपका पहला चैप्टर कंप्लीट करा चुके हैं। तो यदि इसमें से आपका कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहां पर आपको Class-12 की नए सेशन की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें अब तक जितनी क्लासेस चली हुई हैं सारी क्लासेस एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं। तो जहां से भी आपका छोटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। और प्यारे बच्चे इस सेशन का हम लोग का इंग्लिश में टारगेट है हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स लाना, तो इसलिए आपकी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। जितनी क्लासेस आपको दी जा रही हैं आप हर क्लास को अटेंड करोगे, किसी भी क्लास को मिस नहीं करोगे। और प्यारे बच्चे एक क्लास आपका फ्री प्लस पेड बैच दोनों बच्चों के लिए कंबाइंड क्लास है। पेड क्लास के बच्चों को पता होगा कि उनकी हिंदी समरी और चैप्टर के हिंदी एक्सप्लेनेशन की क्लास कंबाइंड क्लास होती है, बाकी अन्य सभी क्लासेस सेपरेट क्लास होती है। और जो बच्चे अभी तक पेड क्लास में एडमिशन नहीं लिए हुए हैं, अगर आप पेड क्लास में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहां पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पे कॉल करके पेड क्लास में एडमिशन ले सकते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि आपको पेड क्लास में क्या-क्या चीजें मिलेंगी। तो प्यारे बच्चे यहां पर आपका कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, means first paper plus grammar पूरी तरह से आपका कंप्लीट कराया जाएगा और ये सिलेबस आपका अक्टूबर के लास्ट तक कंप्लीट कर दिया जाएगा और आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा, मींस क्लास के तुरंत बाद आपको क्लास का पीडीएफ दे दिया जाएगा। डाउट्स क्लासेस आपकी चलेंगी, टेस्ट आपका वीकली और मंथली होगा, मॉडल पेपर कराया जाएगा, मींस आपके बोर्ड परीक्षा में किस प्रकार से क्वेश्चन आ रहा है उसको आपको मॉडल पेपर के रूप में पहले से ही आपको प्रैक्टिस करा दिया जाएगा। और सबसे बड़ी बात प्यारे आपको इस बार पेड क्लास के ग्रुप में रिवीजन सीरीज देखने को मिलेगी। ये वो रिवीजन सीरीज है जिससे हमने पिछले सत्र में 100% पेपर को मैच कराए हुए थे। मींस प्यार हम 70 या 80% की बात नहीं कर रहे हैं, 100% पेपर को मैच कराए हुए थे और उसी का नतीजा था कि इस बार के बच्चों के जो रिजल्ट आए हुए हैं इंग्लिश में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स आए हुए हैं। यहां तक अपने बच्चे टॉप 10 के, जो प्रदेश के टॉप 10 बच्चे हैं, उन टॉप 10 में भी अपने बच्चे स्थान बनाए हुए हैं। एक बहुत बड़ी बात होती है क्योंकि रिवीजन सीरीज का सब कुछ कमाल था, क्योंकि वहां से 100% पेपर मैच किया हुआ था। अब प्यारे बच्चों हम लोग बात कर लेते हैं कि इस पेड क्लास की फीस कितनी होगी। तो प्यारे बच्चों फीस केवल चार सौ निन्यानवे रुपए है और ये पूरे सत्र के लिए है, ऐसा नहीं कि आपको मंथली पे करने हैं। तो प्यारे बच्चों ये पूरे सत्र के लिए है, जब तक आपका इंग्लिश का सिलेबस नहीं कंप्लीट हो जाता, जब तक आपकी बोर्ड परीक्षा नहीं हो जाती, ये तब तक के लिए है। आपका सब्सक्रिप्शन तब तक चलता रहेगा केवल चार सौ निन्यानवे रुपए में। अब आपको फीस पेमेंट कैसे करने हैं उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो प्यारे बच्चे आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, भीम ऐप, इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके फीस पेमेंट कर रहे हैं तो यहां पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको फीस पेमेंट करने हैं अगर आप इन माध्यमों का प्रयोग करके फीस पेमेंट कर रहे हैं। या फिर प्यारे बच्चों आपको यहां पर बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का प्रयोग करके भी पेमेंट कर सकते हैं। या फिर प्यारे बच्चों आपको यहां पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट ले लेना है। उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी नंबर मीन्स जो आपको ये नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको व्हाट्सअप कर देने हैं। व्हाट्सअप करने के बाद आपको एक फॉर्म भेजा जाएगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करने हैं। फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको 24 घंटे के अंदर ही पेड क्लास के ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। लेकिन प्यारे बच्चे अगर आपको पेमेंट के रिगार्डिंग या फिर किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या आ रही है तो आप इसी नंबर पर चौबीसों घंटा फोन कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चे ये हो गया आपका पूरा पेमेंट का प्रोसेस हो गया। अब हम लोग जल्दी से अपनी क्लास से कनेक्ट होते हैं और क्लास से कनेक्ट होने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और भैया Class-12 के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे। ये आपकी जिम्मेदारी है क्योंकि अब चलने वाली है लंबी क्लास, ढाई से तीन घंटे की लंबी मैराथन क्लास होगी। जब तक आपका एक चैप्टर कंप्लीट नहीं होगा तब तक आपकी आज की एक क्लास चलती रहेगी।
तो इसलिए प्यारे बच्चे आप लोग कॉपी किताब पेन लेकर के बैठ जाएंगे और पानी वानी भी लेकर के बैठ जाइएगा, जिससे आप एक ही बार में पूरी क्लसिया को कवर कर लें। मतलब ऐसा ना हो कि आप जो है इसे चार पांच बार में कवर करें, एक ही बार में आपको कवर करना है। तो इसलिए पानी खाना जो भी लेकर के बैठना है अपना तीन घंटे के लिए बैठ जाना। <coughs> आप जल्दी से प्यारे बच्चे हम लोग क्लास की शुरुआत करते हैं। अब यहां तक पर देखिए आप लोग अपनी किताब खोल लीजिए और किताब में मिलाते चलिए, और प्यारे बच्चे आप वर्ड मीनिंग लिखते चलेंगे, आपको हर एक वर्ड की मीनिंग बताते हुए आगे बढ़ेंगे। इसलिए कहते हैं कि मेरी क्लास लंबी हो जाती है, तो इसलिए प्यारे बच्चे आप हर एक वर्ड की मीनिंग लिखते चलिएगा। जिस वर्ड की मीनिंग अगर आपको नहीं समझ में आए आप लिखते चलिएगा, ठीक है। अब यहां पर देखिए पहला पैराग्राफ देखिए, आप अपनी किताब से मिलाते चलिए, आप हमारे इस पीडीएफ के चक्कर में नहीं पड़ेंगे, आप अपनी किताब से मिलाते हुए चलेंगे प्यारे बच्चे। यहां पर देखिए व्हेन आई फर्स्ट विजिटेड, और इस चैप्टर की इस हिंदी समरी में इस कहानी बता चुके हैं, इसलिए डायरेक्ट चैप्टर पे आ रहे हैं प्यारे बच्चे। अगर आप इस चैप्टर की हिंदी समरी में इस कहानी नहीं देखे हैं तो आप जाकर के कहानी को कवर कर लीजिए, हमने क्लास इसका दिया हुआ है, उसके बाद पढ़ेंगे तो और अच्छी ढंग से समझ में आएगा। अब देखिए टेक्स्ट देखिए, व्हेन आई फर्स्ट विजिटेड, जब मैं पहली बार, विजिटेड मीन्स होता है जाना, जब मैं पहली बार गया Gandhi ji in 1942 at his ashram, means Gandhi ji के आश्रम में 1942 ईस्वी में, मैं जब गांधी जी के आश्रम में 1942 ईस्वी में गया इन सेवाग्राम, और गांधी जी का आश्रम कहाँ था? सेवाग्राम में। मीन्स जब मैं सेवाग्राम के गांधी जी के आश्रम में 1942 ईस्वी में गया इन सेंट्रल इंडिया, और सेवाग्राम कहाँ था? मध्य भारत में। सेंट्रल मीन्स मध्य, इंडिया मीन्स भारत में। मीन्स जब मैं मध्य भारत में सेवाग्राम के गांधी जी के आश्रम में 1942 ईस्वी में गया, ही सेड, उन्होंने कहा। अब उन्होंने मीन्स किसने कहा? गांधी जी ने कहा। अब गांधी जी ने क्या कहा और कौन गए हुए हैं? इस चैप्टर के जो राइटर हैं लुइस फिशर, ये जो है वहां पर गए हुए हैं। तो वही चीज है, ही सेड, उन्होंने कहा, क्या कहा? आई विल टेल यू, मैं तुम्हें बताऊंगा, हाउ इट हैपेंड मीन्स यह कैसे घटित हुआ, मीन्स यह कैसे हुआ, दैट आई डिसाइडेड कि मैंने निर्णय लिया, टू अर्ज मीन्स जो है आग्रह करने का, दी डिपार्चर मीन्स प्रस्थान का, ऑफ दी ब्रिटिश मीन्स अंग्रेजों का, मीन्स अंग्रेजों के प्रस्थान का जो हमने निर्णय लिया था, उन्हें जो है यहाँ से, यहाँ से प्रस्थान करने का जो हमने आग्रह करने का निर्णय लिया हुआ था, यह कैसे घटित हुआ था, मैं इस बात को तुम्हें क्या करूंगा, बताऊंगा। मीन्स जो है गांधी जी ने कहा कि मैं तुम्हें बताऊंगा कि मैंने अंग्रेजों के प्रस्थान का आग्रह करने का निश्चय कैसे किया। तो वही चीज है प्यारे, ही सेड, उन्होंने कहा, आई विल टेल यू, मैं तुम्हें बताऊंगा, हाउ इट हैपेंड, यह कैसे हुआ, दैट आई डिसाइडेड कि मैंने निर्णय लिया, टू अर्ज मीन्स होता है आग्रह करने का, the departure of the British means अंग्रेजों के प्रस्थान का, मीन्स हो जाएगा कि मैं तुम्हें यह बताऊंगा कि कैसे मैंने अंग्रेजों के प्रस्थान का आग्रह करने का निश्चय लिया, मीन्स निर्णय लिया। अब आगे देखिए प्यारे, इट वाज इन 1917, यह बात कब है?
1917 की बात है। आप प्यारे बच्चे गांधी जी बताना शुरू करते हैं जब लुइस फिशर वहां पर गए हुए हैं, ये सारी चीजें लुइस फिशर ने कहा। अब गांधी जी बताना शुरू करते हैं, इट वाज इन 1970, मीन्स यह बात कब की है, 1917 की बात है। अब आगे देखिए, ही हैड गॉन, वह गए हुए थे, to, uh, he had gone to December 1916 annual convention of the Indian National Congress Party in Lucknow. अब ध्यान देना, ही हैड गॉन, वह जा चुके थे, मीन्स वह गए हुए थे, गांधी जी कह रहे हैं कि वह गए हुए थे टू दी दिसंबर 1960, मीन्स दिसंबर 1916 में वे गए हुए थे। एनुअल कन्वेंशन, एनुअल मीन्स होता है वार्षिक, कन्वेंशन मीन्स होता है सम्मेलन, of the Indian National Congress Party in Lucknow, means Lucknow में वह भारतीय राष्ट्रीय Congress, Indian National Congress means भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ के अधिवेशन में, वार्षिक अधिवे-, अधिवेशन में 1916 ईस्वी में दिसंबर में वे क्या किए हुए थे, गए हुए थे। फिर से देखना, he had gone to December 1916, वह दिसंबर 1916 में गए थे। कहां गए थे, एनुअल कन्वेंशन, एनुअल मीन्स होता है वार्षिक, कन्वेंशन मीन्स सम्मेलन, वह जो है वार्षिक सम्मेलन में गए हुए थे of Indian National Congress Party means भारतीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के, इन लखनऊ मीन्स लखनऊ में, मीन्स वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के दिसंबर 1916 में होने वाले वार्षिक सम्मेलन में कहां गए थे, लखनऊ गए हुए थे। आगे देखिए, ये गांधी जी कह रहे हैं कि भैया हम लखनऊ गए हुए थे। आगे देखिए, दियर वर वहां थे 2301 डेलीगेट्स, मीन्स वहां पर 2301 डेलीगेट्स थे। डेलीगेट मीन्स होता है प्रतिनिधि, मीन्स जो अपने क्षेत्र का प्रतिनिधि करें वो उन्हें बोलते हैं प्रतिनिधि बोलते हैं। तो दियर वर वहां पर थे 2301 डेलीगेट्स, वहां पर 2301 प्रतिनिधि थे। एंड मैनी विजिटर्स, और बहुत दर्शक थे। मीन्स जब वहां पर लखनऊ में कांग्रेस का अधिवेशन चल रहा था तो वहां पर 2301 तो प्रतिनिधि आए हुए थे जो अलग-अलग क्षेत्रों से अपना जो है उस क्षेत्र को रिप्रेजेंट करते थे। एंड मैनी विजिटर्स, और बहुत सारे दर्शक लोग भी वहां पर आए हुए थे। आगे देखिए, during the proceedings, during means होता है के दौरान, ड्यूरिंग मीन्स भैया क्या होता है के दौरान, दी प्रोसीडिंग्स मीन्स होता है कार्रवाई, प्रोसीडिंग्स मीन्स होता है कार्रवाई, कार्रवाई के दौरान मतलब जब ये मीटिंगियां चल रही थी उसके दौरान की बात हो रही है। गांधी रिकाउंटेड, गांधी ने बताया, मीन्स गांधी ने बताया, तो कार्रवाई के दौरान गांधी ने बताया। रिकाउंटेड मीन्स क्या होता है भैया, बताना, गांधी ने बताया। A peasant came up to me, एक किसान मेरे पास आया। पीजेंट मीन्स होता है प्यारे बच्चे किसान। अ पीजेंट केम अप आया टू मी मीन्स मेरे पास आया, looking like any other peasant in India, जो भारत में अन्य किसान के समान ही लुकिंग लाइक मीन्स प्रतीत हो रहा था। तो वही चीज है, a peasant came up to me, एक किसान मेरे पास आया, लुकिंग लाइक जो दिख रहा था, any other peasant in India, Bharat में किसी अन्य किसान के समान जो क्या कर रहा था, दिख रहा था। पुअर मीन्स गरीब था, एंड इमेसिएटेड, इमेसिएटेड मीन्स होता है दुबला पतला, मीन्स वह गरीब और इमेसिएटेड था, मीन्स दुबला पतला था। मीन्स किसकी बात हो रही है, वो जो किसनवा आया हुआ है उसकी बात हो रही है कि वह दुबला जो है पुअर मीन्स गरीब था एंड इमेसिएटेड मीन्स दुबला पतला था। एंड सेड, और उसने कहा, उस किसान ने कहा, क्या कहा, I am Rajkumar Shukla, कि मैं राजकुमार शुक्ला हूं। उस किसान ने कहा कि भैया गांधी जी हम राजकुमार शुक्ला हैं। I am from Champaran, मैं कहां से हूं, चंपारण से हूं। चंपारण कहां है, बिहार में एक जिला है, मीन्स बिहार में एक जिला चंपारण है। तो वह वो कहता है, राजकुमार शुक्ला कहते हैं I am from Champaran, मैं चंपारण से हूं। एंड I want you, मैं और मैं आपसे चाहता हूं, you to come to my district, कि आप हमारे जिले में आए। तो वही चीज है, एंड I want you, और मैं आपसे चाहता हूं, you to come to my district, कि आप हमारे जिले में आए। डिस्ट्रिक्ट मतलब जिला होता है ना, इतना पता है ना कि यहू नहीं पता है, अगर यहू नहीं पता होगा तो पिटबो करेंगे, समझ जाना, ठीक है। ये हो गया। आगे देखिए प्यारे, गांधी हैड नेवर हियर्ड, गांधी ने कभी नहीं सुना था। नेवर मीन्स हो जाएगा कभी नहीं, हियर्ड मीन्स सुनना, ऑफ द प्लेस मीन्स इस स्थान के बारे में, प्लेस मीन्स क्या होता है, स्थान। गांधी जी ने इस स्थान के बारे में कभी नहीं सुना हुआ था। इट वाज, अब इस स्थान के बारे में बात हो रही है, इट वाज मीन्स यह था, in the foot hills, foot hills means होता है तलहटी, फुट हिल्स मीन्स होता है तलहटी, यह तलहटी में था। ऑफ द टावरिंग मीन्स ऊंचे, हिमालयाज मीन्स हिमालय के, यह ऊंचे हिमालय के तलहटी भाग में था। Near the kingdom of the Nepal means Nepal राज्य के बगल में, या फिर नेपाल राज्य के समीप, नियर मीन्स नजदीक, नजदीक कहो या समीप कहो, तो नियर दी किंगडम मीन्स राज्य, of the Nepal means Nepal, यह नेपाल राज्य के नजदीक जो है हिमालय, ऊंचे हिमालय के तलहटी क्षेत्र में स्थित था। तो वही चीज है प्यारे, it was in the foot, फिर से देख लो, it was in the foot hills, यह तलहटी भाग में था, of the towering Himalayas, towering means हो जाएगा ऊंचे, हिमालयाज मीन्स हिमालय, यह ऊंचे हिमालय के तलहटी भाग में था। Near the kingdom of the Nepal means Nepal राज्य के समीप, यह नेपाल राज्य के समीप जो है ऊंचे हिमालय के तलहटी भाग में स्थित था। भैया ये किसकी बात हो रही है? उस चंपारण विलेज की बात हो रही है कि यह चंपारण विलेज कहां पर, यह चंपारण डिस्ट्रिक्ट, विलेज नहीं भैया डिस्ट्रिक्ट, यह चंपारण डिस्ट्रिक्ट कहां स्थित था, ये उसके बारे में बात हो गई। तो प्यारे ये आपका था पहला पैराग्राफ था और उम्मीद करते हैं पहला पैराग्राफ आपको बेहतरीन और शानदार ढंग से समझ में आ गया होगा। तो हम लोग अब दूसरे पैराग्राफ की तरफ बढ़ेंगे और दूसरे पैराग्राफ की तरफ बढ़ने से पहले भैया जो बच्चा लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और सभी बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे। प्यारे ये आपकी जिम्मेदारी है क्योंकि इस बार इंग्लिश में टारगेट कितना है, 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाना, इससे एक भी नंबर कम नहीं होना चाहिए। तो इसलिए आपकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि आप उसी ढंग से मेहनत करोगे और सभी बच्चे तक इस वीडियो को शेयर करोगे। प्यारे मींस UP Board में इस बार धुआं धुआं कर देना है। पिछले बार मींस इस बार का जो रिजल्ट आया उसमें भी एकदम धुआं धुआं हो गया, अपने बच्चे हर जिले के टॉपर बने हुए हैं। तो इसलिए प्यारे अब आपकी बारी है, आपको इंग्लिश में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स के सपने को साकार अब करने हैं। अब हम लोग जल्दी से दूसरे पैराग्राफ में बढ़ जाते हैं, देखते हैं दूसरा पैराग्राफ क्या है। और आप लोग अपनी किताब से मिलाते रहना, ये अगर कौनो हमारे पीडीएफ के चक्कर में पड़े कि ना कि सर जी के पीडीएफ से पढ़ लेंगे ना तो भैया बहुत ही पीटेंगे, चाहे आप पेड क्लास के हो चाहे जैसा क्लास के हो। और पेड क्लास वाले बच्चे तो बचे ही रहेंगे क्योंकि जिस दिन भैया आपका नंबर हमारे पास है, सब कुछ आपका हमारे पास है। तो इसलिए जिस भी दिन फोन लगा दिए, अगर आपने सही सही जवाब नहीं दिया जो भी पूछे, तो समझ जाना कि आपके पेरेंट्स से बात करेंगे कि आपका बच्चा बिगड़ गया है, आपका बच्चा बच्चियों पे लाइन मारता है, कुछ कह देंगे तो फिर समझ जाना गड़बड़ा जाएगा मैटर। तो इसलिए आपको अच्छे से पढ़ाई करनी है। आप प्यारे देखिए दूसरा पैराग्राफ क्या है, Under an ancient arrangement, under means होता है के अधीन, एंशिएंट मीन्स प्राचीन, अरेंजमेंट मीन्स व्यवस्था, एक प्राचीन व्यवस्था के अधीन या फिर अंतर्गत दी चंपारण पीजेंट्स की चंपारण के किसान, पीजेंट्स मीन्स किसान, किसान, तो चंपारण के किसान वर शेयर क्रॉपर्स बटाईदार थे। मीन्स एक पुरानी व्यवस्था के अनुसार चंपारण के किसान क्या थे, बटाईदार थे। अब भैया बटाईदार क्या होता है? बटाईदार वो होता है जो दूसरे के खेतों पर, मीन्स किसी दूसरे का खेत हो उस पे जो है हम कुछ आधे दाम पे जो है काम कर रहे हो। जैसे कहते नहीं कि गौवा में अधिया पे खेतवा दे दिए हुए हैं, मतलब खेतवा हमारा होगा लेकिन हम जो है सामने वाले को अधिया पे दे दिए हुए हैं, मीन्स आधा हम ले लेंगे और आधा वो अपना बोएगा, सब कुछ करेगा, फसल उगाएगा, सब कुछ करेगा, वो आधा ले लेगा। तो इसलिए अच्छी यही होता है शेयर क्रॉपर होते हैं। तो यही चीज यहाँ पर दिए हुए हैं कि जो है कि एक पुरानी व्यवस्था के अनुसार चंपारण के किसान क्या थे, शेयर क्रॉपर्स थे, मीन्स बटाईदार थे। आगे चलते हैं।
राजकुमार शुक्ला, राजकुमार शुक्ला भी वन ऑफ देम मीन्स उनमें से एक था, मीन्स राजकुमार शुक्ला भी उनमें से एक था। ही वाज इलिटरेट, वह अनपढ़ था। इलिटरेट मीन्स होता है भैया अनपढ़, वह अनपढ़ था बट रिजोल्यूट, लेकिन वह दृढ़ निश्चयी था। रिजोल्यूट मीन्स होता है दृढ़ निश्चयी, मीन्स राजकुमार शुक्ला अनपढ़ तो था लेकिन दृढ़ निश्चयी था। मतलब अगर कह दिया कि भैया हम यहीं पर रहेंगे तो रहेगा ही, मतलब जो है उसके दृढ़ निश्चय में कोनो कमी नहीं थी। आगे देखिए, he had come to the Congress session, वह कांग्रेस के अधिवेशन में आया हुआ था। टू कंप्लेन मीन्स शिकायत करने के लिए, अबाउट द इनजस्टिस मीन्स अन्याय के बारे में, of the landlord system means जमींदारी व्यवस्था की, इन बिहार मीन्स बिहार में जमींदारी व्यवस्था के अन्याय की शिकायत करने के लिए वह कांग्रेस के अधिवेशन में आया हुआ था। एंड समबॉडी हैड, और किसी ने उससे, हैड प्रॉबली, प्रॉबली मीन्स संभवतः, और किसी ने संभवतः उससे सेड मीन्स कहा हुआ था, और किसी ने संभवतः उससे कहा था स्पीक टू गांधी मीन्स इसके बारे में गांधी जी से बात करो। मतलब ये जो तुम्हारी बतिया है कि जो है कि तुम शिकायत करने आए हो, इस बतिया को कौन सुनेगा, केवल गांधी जी ही नहीं सुनेंगे, ऐसा किसी ने उससे कहा हुआ था। इसलिए वो डायरेक्ट गांधी जी के पास चला जाता है जो है शिकायत करने के लिए। ये भैया हो गया। आगे देखिए, गांधी टोल्ड शुक्ला, गांधी जी ने शुक्ला को कहा, ही हैड एन अपॉइंटमेंट, कि गांधी जी कहते हैं कि भैया गांधी जी कहते हैं कि हमारा अपॉइंटमेंट है इन कानपुर, कानपुर में हमारा अपॉइंटमेंट है। एंड वाज आल्सो कमिटेड, और हम वचन, और हम यह भी वचनबद्ध है। कमिटेड मीन्स होता है वचनबद्ध होना, और वचनबद्ध क्या होता है, जैसे कहते ना जब किसी का एंगेजमेंट हो जाता है, मतलब सगैया हो जाती है, जो बिहवा के पहलुआ फंसाने वाला चाल चला जाता है, वही जो है एंगेजमेंट होता है। तो भैया जब किसी के एंगेजमेंट हो जाती है तो कहते हैं ना कि अब दोनों कमिटेड हो गए हैं, मतलब लड़का लड़की दोनों कमिटेड हो गए हैं, अब तीसरे पे दोनों लोग लाइन नहीं मार सकते हैं, वही होता है कमिटेड। और ऐसा भी होता है जैसे कोनो लड़की का एक बॉयफ्रेंड है और कोनो दूसरा जो है लड़का आकर के उस लड़की को कह रहे हैं कि क्या तुम हमसे प्यार वार मोहब्बत मोहब्बत करोगी, तो वो लड़कियां कहेगी कि हम पहले से कमिटेड हैं, मतलब हम पहले से वचनबद्ध हैं। और वचनबद्ध कैसा है कि हम किसी दूसरे के साथ पहले से सेटल हैं, तो वही चीज कहा जाता है कि हम पहले से कमिटेड हैं। कमिटेड मीन्स होता है वचनबद्ध होना। हालांकि आजकल लड़कियां लोग ऐसा होती हैं कि एक नहीं तो पंद्रह ठो जो है पंद्रह से कमिटेड होती हैं, मतलब चाहो जितना लोग आओ भैया सबका स्वागत है, सबके साथ हम कमिटेड होंगे। आजकल ये प्रचलन चल रहा है। अब लड़की लोग बुरा नहीं मानेंगे, यही काम लड़का लोग भी करते हैं, वह पंद्रह ठो रखते हैं, ऐसा कोनो बात नहीं, आज का समय ही भैया चेंज हो गया है। आगे देखिए, एंड वाज आल्सो कमिटेड, और मैं वचनबद्ध भी हूं, to go to other parts of India, Bharat के अन्य भागों में जाने के लिए मैं वचनबद्ध हूं। ये बात किसने कहा? गांधी जी ने शुक्ला से कहा। शुक्ला एकम्पेनिड, एकम्पेनिड मीन्स होता है के साथ होना, हिम एवरीवेयर मीन्स सभी जगह, गांधी जी के साथ शुक्ला सभी जगह गया। तो वही दिया हुआ शुक्ला एकम्पेनिड हिम मीन्स शुक्ला उनके साथ रहा, एवरीवेयर मीन्स प्रत्येक जगह, मीन्स शुक्ला उनके साथ प्रत्येक जगह रहा। Then Gandhi return to his ashram near, near Ahmedabad. फिर ध्यान देना, देन उसके बाद गांधी रिटर्न, गांधी जी वापस आ गए टू हिज आश्रम, अपने आश्रम में, नियर अहमदाबाद मीन्स अहमदाबाद के नजदीक। फिर उसके बाद गांधी जी अहमदाबाद के नजदीक अपने आश्रम में आ गए। Shukla followed him to the ashram, अब शुक्ला उनके पीछे पीछे आश्रमों में पहुंच गया। तो वही है शुक्ला फॉलोड हिम, शुक्ला उनका पीछा किया, to he to the ashram means आश्रम तक शुक्ला उनका पीछा किया। अब पीछा करने का ही मतलब नहीं है कि जैसे लड़का लोग लड़की लोग की लड़की लोग का पीछा करते हैं वो पीछा नहीं करना, मतलब यहां हो जाएगा कि उनके साथ साथ वह आश्रम चला गया। आगे देखिए, फॉर वीक्स मीन्स सप्ताहों तक, कई सप्ताह तक, ही नेवर लेफ्ट, उसने कभी नहीं छोड़ा, गांधी जी साइड मीन्स गांधी जी का साथ, साइड मीन्स हो जाएगा साथ, मीन्स कई सप्ताह तक उसने गांधी जी का साथ नहीं छोड़ा। और क्या कहता रहा, fix he, fix a date he begged, वह विनती करता रहा, बेग्ड मीन्स होता है विनती करना, वह विनती करता रहा, फिक्स अ डेट, एक डेट क्या कर दीजिए, निश्चित कर दीजिए। मतलब वो गांधी जी से केवल विनती करता रह गया कि एक डेट को क्या कर दीजिए, फिक्स कर दीजिए, मीन्स निश्चित कर दीजिए कि भैया आप चंपारण कब आएंगे। आगे देखिए, आगे देखते हैं, इंप्रेस्ड मीन्स होता है, इंप्रेस्ड मीन्स क्या होता है भैया, इंप्रेस्ड मीन्स होता है प्रभावित होना, इंप्रेस्ड मीन्स प्रभावित होकर के, by the share croppers means इस बटाईदार के, टीनासिटी, टीनासिटी मीन्स होता है दृढ़ता, एंड स्टोरी और कहानी से, मीन्स इस बटाईदार के दृढ़ता और कहानी से प्रभावित होकर के गांधी जी सेड, गांधी कहते हैं, I have to be in Calcutta, मैं कलकत्ता में रहूंगा, on such and such a date means फला फला तारीख को, such and such means date fix नहीं किए, मीन्स डेट फिक्स किए होंगे, यहां पर बताया नहीं गया है कि मैं फला फला तारीख को कहां पर रहूंगा, कलकत्ता में रहूंगा। एंड कम, और कम मीन्स आओ, एंड मीट मी मुझसे मिलना, and take me from there और वहां से मुझे लेकर के जाना, मीन्स वहां पर कलकत्ता में तुम आना, मुझसे मिलना और मुझे लेकर के जाना। अब कहां पर ले जाने की बात हो रही है, ये जो है वो वाला बात नहीं है, सांझ सब जो है जो कहते हैं सजना मुझे जो है चांद के पार लेके चलो, तो भैया ये चांद के पार ले चलने की बात नहीं हो रही है। ये गांधी जी कह रहे हैं कि जब हम कलकत्ता में आएंगे तो हमको कहाँ लेके चलना, चंपारण लेके चलना।
जो है सात समुंदर पार ले चलने की बात नहीं हो रही है या चाँद के पार ले चलने की बात यहाँ पर नहीं हो रही है। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे। अब भैया हम लोग चलते हैं तीसरे जो है पैराग्राफ पे चलते हैं, देखते हैं तीसरा पैराग्राफ क्या है और इस टारगेट को आपके दिमाग में घुसाते रहेंगे। टारगेट को तो आपको भूलना नहीं है। और जो बच्चे पेड क्लास में एडमिशन नहीं लिए हुए हैं, अगर आप जो है अफोर्ड कर सकते हैं 499 का जरूर लेना, क्योंकि इसमें एकदम शालीन, एकदम बेहतरीन ढंग से क्लासेस दी जा रही और सारी चीजें कवर कराई जा रही हैं। अब जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग तीसरे क्वेश्चन में चलते हैं, तीसरे पैराग्राफ में चलते हैं। आगे देखिए, मंथ्स पास्ड मतलब महीनों गुजर गए। मंथ्स मीन्स होता है महीनों, पास्ड मीन्स होता है गुजर जाना, महीनों गुजर गए मीन्स महीनों बीत गए। शुक्ला वाज सिटिंग, शुक्ला बैठा हुआ था, ऑन his haunches, haunches means होता है कुल्हों के बल पर, मीन्स शुक्ला अपने कुल्हों के बल पे बैठा हुआ था। At the appointed spot, appointed means होता है निश्चित, स्पॉट मीन्स स्थान पे, इन कलकत्ता मीन्स कलकत्ता में, शुक्ला कुल्हों के बल पर कलकत्ता में निश्चित स्थान पर बैठा हुआ था। एंड व्हेन गांधी अराइव्ड, और जब गांधी जी आए, ही विजिटेड टिल ही वेटेड, उसने इंतजार किया till Gandhi ji, Gandhi was free, जब तक गांधी जी स्वतंत्र नहीं हो गए, खाली नहीं हो गए, तब तक उसने अपने कुल्हों के बल पर बैठ करके निश्चित स्थान पर उसने इंतजार किया। Then the two of them, फिर दोनों लोग, टू ऑफ देम मीन्स एक गांधी जी एक राजकुमार शुक्ला, मीन्स अब जो है गांधी जी कहाँ पहुँच चुके हैं, कलकत्ता पहुँच चुके हैं। अब कलकत्ता के बाद ये जहाँ पर गए थे उनका काम हो गया गांधी जी का, अब खाली हो चुके हैं। तो अब यही बात यहाँ पर है, then the two of them, फिर दोनों लोग बोर्डेड, बोर्डेड मीन्स होता है चढ़ना, बोर्डेड मीन्स होता है चढ़ना। अरे जब ट्रेनिया पे चढ़ते हैं तो उसको क्या कहते हैं, बोर्डेड कहते हैं, ठीक है। और जहाजियों पे चढ़ने का बोर्डेड ही कहते हैं और वो कुछ नहीं कहते हैं। Then the two of them, फिर दोनों लोग बोर्डेड मीन्स चढ़े और ट्रेन मीन्स एक ट्रेन पर, फिर दोनों लोग एक ट्रेन पे चढ़े for the city of Patna, Patna शहर के लिए, पटना शहर के लिए फिर दोनों लोग एक ट्रेन पे चढ़े इन बिहार मीन्स बिहार में। तो इसके बाद बिहार में पटना शहर के लिए दोनों लोग एक ट्रेन पर चढ़े। There Shukla lead him to the house of the lawyer named Rajendra Prasad. आप ध्यान देना, दियर मीन्स वहाँ पर, मीन्स अब पटना पहुँच चुके हुए हैं। दियर मीन्स वहाँ पर, वहाँ पर Shukla means Rajkumar Shukla lead him लेके गया उन्हें to the house of the lawyer means एक वकील के घर नेम्ड राजेंद्र प्रसाद, जिनका नाम था राजेंद्र प्रसाद। तो मीन्स वहाँ पर शुक्ला ने एक वकील राजेंद्र प्रसाद के घर पर उन्हें लेके गया। Who later became president of the Congress party, जो बाद में जो है भारत के जो कांग्रेस पार्टी थी उस कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट हुए, मींस अध्यक्ष हुए, एंड ऑफ इंडिया और भारत के राष्ट्रपति हुए। देखो प्रेसिडेंट दोनों का दिया हुआ है, कांग्रेस पार्टी का प्रेसिडेंट मींस यहाँ अध्यक्ष का जो है अर्थ निकालेंगे और भारत का अध्यक्ष मींस भारत का प्रेसिडेंट मींस भारत का राष्ट्रपति का अर्थ निकालेंगे। मींस यही यहां पर दिए हुआ है, who later became president of Congress party and of India, जो बाद में जो है कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष और भारत के राष्ट्रपति हुए। आपको याद है ना कि फर्स्ट जो है फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन थे? राजेंद्र प्रसाद ही थे ना। मींस अब जो है राजकुमार शुक्ला उन्हें कहां लेके जाता है? राजेंद्र प्रसाद के घर पर लेके जाता है, जो उस समय बहुत चर्चित वकील हुआ करते थे, मतलब एकदम जबरदस्त वाला वकील थे, मतलब कौनो गलतों की रहती थी वह उनको सही कर देते थे। आगे देखिए प्यारे बच्चे, आगे क्या है आपका, आगे देखिए Rajendra Prasad was out of town, means Rajendra Prasad शहर में नहीं थे। आउट ऑफ टाउन मीन्स होता है शहर में न होना। राजेंद्र प्रसाद शहर में नहीं थे। बट द सर्वेंट्स न्यू, लेकिन नौकर जानते थे Shukla as a poor yeoman, Shukla को एक गरीब जी हजूरी करने वाला व्यक्ति जानते थे। और यौमन मीन्स होता है जी हजूरी करने वाला, मीन्स जो है जो नौकर थे वह शुक्ला को एक गरीब जी हजूरी करना वाला, करने वाला व्यक्ति समझते थे। हु पेस्टर्ड, जो कष्ट देता था, दियर मास्टर मीन्स उनके स्वामी को, to help of indigo share croppers means नील के खेती करने वाली बटाईदारों की मदद के लिए। मीन्स ये वहां के सर्वेंट्स जानते थे। सर्वेंट्स क्या जानते थे? वह शुक्ला के बारे में जानते थे कि शुक्ला एक गरीब जो है जी हजूरी करने वाला व्यक्ति है, जो उनके स्वामी को Indigo शेयर क्रॉपर की मदद करने के लिए जो है क्या करता था, कष्ट देता था। पेस्टर्ड मीन्स होता है कष्ट देना, कष्ट देता था। आगे देखिए, so they let him stay on the grounds with the his companion. ध्यान देना, सो मीन्स इसलिए, दे लेट हिम स्टे वह उन्हें ठहरने दिया, मीन्स जो है नौकर उन्हें ठहरने दिए, स्टे मीन्स होता है ठहरना, इसलिए नौकर ठहरने दिया, ऑन दी ग्राउंड्स मीन्स जमीन पे, विथ हिज कंपेनियन मीन्स अपने साथी के साथ, मीन्स राजकुमार के शुक्ला के जो साथ में आए थे गांधी जी, उन दोनों को जो है गांधी जी और राजकुमार शुक्ला को नौकर ने इसलिए जो है जमीन पर ठहरने दिया। वही है so they let him stay, इसलिए जो है वह ठहरने दिया, ऑन दी ग्राउंड्स मीन्स जमीन पे, विथ हिज कंपेनियन मीन्स उनके साथी के साथ, इसलिए साथी के साथी के साथ जो है वह उससे उनने जो है जमीन पर ठहरने या रुकने जो है दिया। Gandhi ji, Gandhi ji whom they look to be another peasant, जिसे वह दूसरा किसान समझ रहा था। गांधी जी को वह नौकर क्या समझ रहा था, दूसरा किसान समझ रहा था। मीन्स वह भी सोच रहा था कि राजकुमार शुक्ला आया हुआ है, हो सकता है उसके बाद इस बार जो है कोनो किसान को लेकर के आया हुआ हो। आगे देखिए, But Gandhi ji was not permitted, लेकिन गांधी जी को आदेश नहीं मिला, मीन्स परमिट मीन्स आज्ञा नहीं मिला, टू ड्रा वाटर मीन्स पानी निकालने के लिए, फ्रॉम the well means कुएं में से, lest some drops from his bucket pollute the entire source, और इसलिए नहीं निकालने दिया गया कि कहीं ऐसा ना हो कि जो है कि फ्रॉम हिज, हाँ, अ, कहाँ गया, हाँ, लेस्ट, अ, सम ड्रॉप्स मीन्स कुछ बूंदें, फ्रॉम हिज बकेट मीन्स उसकी जो है, अ, बाल्टी की, पॉल्यूट मीन्स प्रदूषित कर देगा, द इंटायर सोर्स मीन्स पूरे स्रोत को, मीन्स पूरे कुएं को, मीन्स इसलिए नहीं निकालने दिया गया कि कुएं जो है कुछ बूंद हो सकता हो पानी की, कुछ, कुछ बूंद जो है गिर जाए और जब वह पूरे कुएं को क्या कर दे, प्रदूषित कर दे। वही चीज है कि but Gandhi ji was not permitted, लेकिन गांधी जी को आदेश नहीं मिला to draw water from the well means कुएं में से पानी निकालने के लिए, लेस्ट कहीं ऐसा ना हो कि some drops from his bucket, अ, जो है उनके जो है, अ, बाल्टी के कुछ बूंदें pollute the entire source means पूरे स्रोत को क्या कर देंगे, खराब कर देंगी। How did they know, वह कैसे जानते, they know that he was not an untouchable, कि वह एक अछूत नहीं है, मीन्स वह नौकर कैसे जानता कि वह एक अछूत नहीं है, मीन्स गांधी जी एक अछूत नहीं है, कि मीन्स उन्हें कैसे पता चलता कि गांधी जी अछूत नहीं है। वही दिया हुआ है कि how did they know, they know वे कैसे जानते, that he was not an untouchable, कि वह एक अनटचेबल नहीं है, मीन्स अछूत नहीं है, कैसे उन्हें पता चलता, मीन्स उन नौकरों को कैसे यह बात पता चलती। तो प्यारे ये आपका तीसरा पैराग्राफ हो गया। अब हम लोग जल्दी से चौथे पैराग्राफ की तरफ बढ़ेंगे और जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक करते चलेंगे प्यारे बच्चे, सभी बच्चे वीडियो को लाइक कर देंगे और हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे प्यारे बच्चे, ये आपकी जिम्मेदारी है। अगर हमने बेड़ा उठा लिया है कि UP Board के बच्चों के लिए बेहतर करना है तो आप भी बीड़ा उठा लीजिए कि हर बच्चे तक वीडियो को आपको शेयर करना है। आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, चौथे क्वेश्चन पे चलते हैं, चौथा पैराग्राफ पे चलते हैं, देखते हैं आपका चौथा पैराग्राफ क्या है। गांधी जी डिसाइडेड, गांधी ने निर्णय लिया, to go first to Muzaffarpur, पहले मुजफ्फरपुर जाने का निर्णय लिए। मीन्स अभी तो ये लोग पटना पहुंचे हुए हैं, अब पटना से गांधी जी निर्णय लेते हैं कि पहले चंपारण नहीं जाएंगे, पहले हम मुजफ्फर, मुजफ्फरपुर जाएंगे। वही है कि गांधी जी डिसाइडेड, गांधी जी ने निर्णय लिया, टू गो फर्स्ट मीन्स पहले जाने के लिए, टू मुजफ्फरपुर मीन्स मुजफ्फरपुर, गांधी जी पहले मुजफ्फरपुर जाने का निर्णय लिए। विच वाज इन रूट, जो रास्ते में था, टू चंपारण मीन्स चंपारण के, जो चंपारण के रास्ते में था। टू ऑब्टेन मीन्स प्राप्त करना चाहते थे, मोर कंप्लीट इंफॉर्मेशन मीन्स संपूर्ण जानकारी, about condition then Shukla was capable of imparting, जो शुक्ला बताने में समर्थ हुआ था उस स्थिति को जानने के लिए, संपूर्ण इंफॉर्मेशन के लिए गांधी जी ने क्या किया, निर्णय लिया मुजफ्फरपुर जाने का। वही चीज प्यारे बच्चे, कि जो है कि इसमें दिया हुआ है कि शुक्ला जितनी जानकारी देख सकता था उससे ज्यादा पूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए गांधी जी मुजफ्फरपुर जाने का निर्णय लेते हैं, जो किसके रास्ते में था, जो चंपारण के रास्ते में था। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं प्यारे, आगे देखते हैं आगे क्या है। ही अकॉर्डिंगली, वह उसके अनुसार, मीन्स इसके अनुसार, सेंट मीन्स भेजे, अ टेलीग्राम मीन्स एक तार भेजे, to professor J B Kripalani means professor J B Kripalani को, इसलिए इसके अनुसार उन्होंने एक तार भेजा। और तार मीन्स पहले मोबाइल फोन तो हुआ नहीं करता था, तारे बार भेजते थे ना, वही चीज है। Of the arts college in Muzaffarpur, और जेबी कृपलानी कहाँ के प्रोफेसर थे, जो आर्ट्स कॉलेज मुजफ्फर के, मुजफ्फरपुर के प्रोफेसर जेबी कृपलानी के पास उनके जो उसी के अनुसार उन्होंने क्या भेजा था, तार एक भेजा। और ये कहाँ के professor, arts college in Muzaffarpur का। हुम ही हैड सीन, जिनसे वह मिले हुए थे, एट टैगोर शांति निकेतन, मीन्स टैगोर के शांति निकेतन स्कूल में जिनसे वे मिले हुए थे। मीन्स गांधी जी जेबी कृपलानी से कहाँ मिले हुए थे, टैगोर के शांति निकेतन के स्कूल में मिले हुए थे। वही चीज यहाँ पर दिया हुआ है, हुम जिनसे ही हैड सीन वह मिले हुए थे, देखना मीन्स यहाँ पर मिलना हो जाएगा, at Tagore Shanti Niketan school, Tagore के शांति निकेतन स्कूल में जिनसे वह क्या किए हुए थे, मिले हुए थे। The train arrived at midnight means train पहुंचती है, एट मिडनाइट मीन्स मध्यरात्रि में, ट्रेन मध्यरात्रि में पहुंचती है। 15 अप्रैल 1917 मीन्स 15 अप्रैल 1917 को ट्रेन मध्यरात्रि में पहुंचती है। कृपलानी वाज वेटिंग, कृपलानी इंतजार कर रहे थे, at the station means station पर। अब स्टेशन का आप लोग हिंदी बताना भैया कि स्टेशन का मतलब हिंदी क्या होता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि स्टेशन का हिंदी क्या होता है। भगदड़ फरदड़ ऐसा करके कुछ होता है, कोनो बच्चा कभी हमको बताया था, तो आप लोग कमेंट करके बताना भैया कि आप यहाँ पर देखिए कृपलानी वाज वेटिंग, कृपलानी इंतजार कर रहे थे, at the station means station पर, with a large body means एक लंबी जो है लंबी समूह के साथ, आप दी स्टूडेंट मीन्स बच्चों के, बच्चों के एक जो है बड़े समूह, लार्ज मीन्स यहाँ बड़े हो जाएगा, बड़े समूह के साथ जो है स्टेशन पर उनका इंतजार कर रहे थे। Gandhi ji stayed there, Gandhi ji वहां पर रुके, स्टे मीन्स होता है रुकना ठहरना, दियर मीन्स वहां पर, फॉर टू डेज मीन्स दो दिनों तक, गांधी जी वहां पर दो दिनों तक ठहरे। In the in the house of professor Malkani, किसके घर पर रुके, प्रोफेसर मलकानी के घर पर रुके। A teacher in a government school, जो एक गवर्नमेंट मीन्स एक सरकारी विद्यालय के शिक्षक थे। मीन्स जो है प्रोफेसर मलकानी कहाँ के शिक्षक थे, एक सरकारी विद्यालय के शिक्षक थे। तो वही है कि Gandhi ji stayed there for two days, Gandhi ji वहां दो दिनों तक रुकते हैं। In the home of professor Malkani, professor Malkani के घर पर। A teacher in a government school, जो सरकारी स्कूल में एक क्या थे, शिक्षक थे। टीचर मतलब शिक्षक ही होता है ना, अब टीचर मतलब फटीचर तो नहीं कह सकते ना, ठीक है, तो टीचर मतलब शिक्षक, शिक्षक के घर पे कहाँ रुकते हैं, करते हैं गांधी जी, वहां पर रुकते हैं। आगे चलते हैं भैया, टारगेट याद है ना, टारगेट को नहीं भूलना है प्यारे बच्चे, टारगेट तो आपको दिमाग में सेट कर लेना है पूरे सत्र के लिए। और इस बात की गारंटी लेते हैं आपको ऐसा मैटर दे रहे हैं जो आपको इंग्लिश में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स दिला सकता है। तो इसलिए प्यारे बच्चे मेहनत बस आपकी होनी चाहिए। और एक बार यहाँ पर देख लीजिए, पेड क्लास के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन ले, लेनी हो तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, seven three nine two nine three seven one seven two पे कॉल कर सकते हैं। बाकी पेड क्लास में कैसे एडमिशन लेना है आपको क्लास के शुरुआत में ही बता दिया गया था। अब हम लोग चलते हैं प्यारे बच्चे पांचवें पैराग्राफ पे चलते हैं, देखते हैं आपका पांचवा पैराग्राफ क्या है। और एकदम ध्यान से मेरी बात सुनते चलिए, तानिको लापरवाही वापरवाही नहीं करना, नहीं तो फिर समझ जाना कि दिक्कत हो जाएगी। It was an extraordinary, it was means यह थी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीन्स असाधारण बात, यह असाधारण बात थी। In the, in those days means उन दिनों, उन दिनों यह क्या थी, असाधारण बात थी। गांधी जी कमेंटेड, गांधी जी टिप्पणी करते हैं, गांधी जी टिप्पणी करते हैं कि यह उन दिनों एक असाधारण बात थी। फॉर अ गवर्नमेंट प्रोफेसर, की गवर्नमेंट जो है एक किसी सरकारी प्रोफेसर को, टू हार्बर मीन्स ठहराना, a man like me means government जो पर प्रोफेसर थे उनने मेरे जैसे व्यक्ति को अपने घर पे ठहराना, यह उन दिनों एक बहुत असाधारण बात थी, ऐसा गांधी जी कहते हैं। इन स्मॉलर लोकलिटीज, स्मॉलर मीन्स छोटे, लोकलिटीज मीन्स होता है क्षेत्र, स्थान, छोटे स्थानों पर the Indians were afraid means भारतीय भयभीत होते थे। अफ्रेड मीन्स होता है भयभीत होना, मीन्स छोटे छोटे स्थानों पर भारतीय भयभीत होते थे। टू शो सिंपैथी मीन्स सहानुभूति दिखाने में, फॉर एडवोकेट्स मीन्स समर्थक, आप होम रूल मीन्स स्वशासन के, स्वशासन के समर्थकों के प्रति सिंपैथी मीन्स सहानुभूति दिखाने में उन दिन जो है छोटे छोटे स्थानों पर भारतीय लोग क्या करते थे, डरते थे, अफ्रेड होते थे, भयभीत होते थे। आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, दी न्यूज, न्यूज मीन्स होता है समाचार, of Gandhi ji advent, advent means होता है आगमन, गांधी जी के आगमन का समाचार जो है, एंड और of the nature of his mission, और उनके आने की जो योजना थी, जो प्रकृति थी, और उनके मिशन मीन्स हो जाएगा योजना, और उनके योजना की प्रकृति को जान करके मीन्स उनके बारे में जानकारी, स्प्रीड क्विकली मीन्स तेजी से फैल गई, थ्रू मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर से टू चंपारण मीन्स चंपारण तक, मीन्स गांधी जी के आने की खबर जो है और उनके आने की जो योजना थी, योजना के पीछे जो उद्देश्य था, ये खबर जो है तेजी से मुजफ्फरपुर से कुछ, अ, चंपारण जिले तक क्या हो गई, पहुंच गई।
शेयर क्रॉपर्स मीन्स जो शेयर क्रॉपर्स थे, मीन्स जो है क्या हो जाएगा, share croppers, share croppers from Champaran means Champaran से जो बटाईदार थे, बिगेन अराइविंग मीन्स आना शुरू कर दिए, फुट मीन्स पैदल, मीन्स चंपारण से जो बटाईदार थे वे पैदल आना शुरू कर दिए, एंड बाई कन्वीनियंस और अपने वाहन से आना प्रारंभ कर दिए। कन्वीनियंस मीन्स होता है वाहन, और अपने वाहन से आना प्रारंभ कर दिए। टू सी मीन्स मिलने के लिए, दियर चैंपियन मीन्स अपने पक्षधर मीन्स अपने हितैषी, अपने नेता से मिलने के लिए वे लोग जो है पैदल और अपने वाहनों से आना प्रारंभ कर दिए। आगे देखते हैं मुजफ्फरपुर लायर्स, जो मुजफ्फरपुर के वकील लोग थे, लायर मीन्स क्या होता है, वकीला ही होता है ना, और कुछ होता नहीं होता है ना। लायर की झूठा भी होता है, उसकी स्पेलिंग अलग होती है। हालांकि जो वकील लोग होते हैं कुलाई जो है झूठा ही होते हैं, तभी तो वकालत कर पाते हैं। जो सीधा साधा आदमी होता है वो वकालत पर कर पाता है, बिल्कुल नहीं कर पाता है। तो ये चीज है। मुजफ्फरपुर लायर्स, मुजफ्फरपुर के जो वकील थे, called on, called on means होता है आना, मुजफ्फर के वकील आए गांधी जी, गांधी जी के पास, टू ब्रीफ हिम मीन्स बताने के लिए, ब्रीफ मीन्स होता है संक्षिप्त में बताना, संक्षिप्त में बताने के लिए गांधी जी के पास वहां के वकील आए। एंड दे फ्रीक्वेंटली रिप्रेजेंट, उन्होंने लगातार रिप्रेजेंटेड मीन्स प्रतिनिधित्व किया था, पीजेंट्स ग्रुप मीन्स इन किसानों के समूह समुदायों को वे क्या करते थे, प्रतिनिधि करते, प्रतिनिधित्व करते थे। इन कोर्ट मीन्स कोर्ट में, न्यायालय में, न्यायालय में मीन्स उन जो है किसानों का पक्ष कौन रखता था, ये वकील रखते थे। दे टोल्ड, उन्होंने बताया हिम अबाउट दियर केसेस, उस केसेस के बारे में बताया, मीन्स मामला क्या है, वकीलों ने उसके बारे में बताया। एंड रिपोर्टेड और जानकारी दिया the size of their fees, अपनी फीस के बारे में भी उन्होंने क्या किया, जानकारी दिया। मतलब वकील लोग जो है क्या केस है, क्या मामला है, उसके बारे में गांधी जी को जानकारी दिया, और इसके साथ साथ वह कितनी फीस वसूलते हैं, मतलब केसिया लड़ने के लिए कितना पैसा लेते हैं, वह जो है गांधी जी को उन्होंने बताया। अब यह आगे देखते हैं, आप लोग का ध्यान केवल किताबी में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि सर जी और पढ़ा रहे हैं और आप कहीं और आपका दिमाग है। कुछ बालक लोग ना ऐसा जब हम क्लसिया में पढ़ा रहे होते हैं ना, तो क्लसिया में वो पीछे आप बैठ करके टुकुर टुकुर देखते रहते हैं, और किसको टुकुर टुकुर देखते हैं तो आप समझ जाते हैं, समझ जाएंगे कि भैया किसको टुकुर टुकुर देखते हैं। तो इसलिए ऐसा नहीं होना चाहिए। हालांकि ये तो जो है आपका ऑनलाइन बैच चल रही है, यहाँ आपको टुकुर टुकुर देखने के लिए कोनो मिलने वाले नहीं है, तो इसलिए भैया यहाँ तो कम से कम ढंग से पढ़ लेना, आपके दिमाग में फालतू चीज कुछ हो नहीं चलना चाहिए। आगे देखिए, गांधी जी चाइडेड, गांधी ने क्या किया, चाइडेड मीन्स फटकारना, डांटना, फटकारना। गांधी जी ने डांटे फटकारे दी लायर्स मीन्स वकीलों को, गांधी जी ने वकीलों को फटकार लगाई फॉर कलेक्टिंग मीन्स इकट्ठा करने के लिए, बिग फीस मीन्स बड़ी जो है अमाउंट, बड़ी fees from the share croppers means इन बटाईदारों से, इन बटाईदारों से बड़ी फीस वसूलने के लिए गांधी जी ने इन्हें डांट फटकार लगाई। ही सेड, उन्होंने कहा, क्या कहा, I have come to the conclusion, मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा हुआ हूं। कंक्लूजन मीन्स होता है निष्कर्ष, मैं इस निष्कर्ष पे पहुंचा हूं दैट वी शुड स्टॉप, कि हमें रुक जाना चाहिए, going to law courts means न्यायालय में जाने से, अब हमें न्यायालय में नहीं जाना चाहिए, इस निष्कर्ष पे मैं पहुंचा हूं। Taking such case to the court does little good, means taking such cases to the court, ऐसे मामले को कोर्ट में ले जा करके डज लिटिल गुड मीन्स कुछ भी अच्छा होने वाला नहीं है, ऐसे केसेस को न्यायालय में ले जा करके कुछ अच्छा भला होने वाला नहीं है। लिटिल निगेटिव सेंस दिखा देता है प्यारे, लिटिल मीन्स थोड़ा सा होता है, लेकिन यहाँ पर अ लिटिल होता तो थोड़ा सा हो जाता, दी लिटिल होता तो थोड़ा सा हो जाता, लेकिन लिटिल आ गया मीन्स यहाँ निगेटिव सेंस दिखा दिया जाता है, तो इसलिए हम डायरेक्ट कह दिए, कह दिए कि आपका कुछ अच्छा होने वाला नहीं है। Where the peasants are so crushed, जहां पर जो किसान हैं, पीजेंट्स मीन्स किसान, आर सो क्रस्ड इतने दबे कुचले हैं, एंड फियर स्ट्राइकन और इतने भयभीत हैं, मीन्स यहां पर where the peasants are so crushed, जहां पर किसान दबे कुचले और भयभीत हैं, लॉ कोर्ट्स आर यूजलेस, वहां पर ये जो न्यायालय हैं उनके लिए क्या है, यूजलेस है, मीन्स बेकार है। आगे देखिए, दी रियल रिलीफ मीन्स वास्तविक जो रिलीफ मिलेगा, जो, जो है रिलीफ मीन्स होता है किसी चीज से मुक्त हो जाना, तो जो वास्तविक रिलीफ मिलेगा for them is to be free from fear, fear कि वह जो है भय से क्या हो जाए, मुक्त हो जाए। मीन्स उन्होंने बताया कि जो वास्तव में जो है, वास्तव में असली राहत जो है राहत भी कह सकते हैं, ये जो आपका रिलीफ है इसे राहत भी कह सकते हैं कि मीन्स भय से मुक्त होना ही उनके लिए असली राहत है। तो वही चीज है, दी रियल रिलीफ मीन्स वास्तविक राहत, फॉर देम मीन्स उनके लिए, इज टू बी है फ्री मीन्स जो है हो जाना, स्वतंत्र हो जाना, फ्रॉम फियर मीन्स भय से, मीन्स भय से मुक्त हो जाना ही उनके लिए असली राहत है। किसके लिए? किसानों के लिए, यही उनके लिए असली राहत है। तो प्यार ये हो गया। भैया ये गांधी जी हैं, समझ जाना ये गांधी जी हैं, देखो डंडा वंडा लिए हुए हैं, आप लोग शैतानी करोगे ना वो, तो गांधी जी ये डंडुआ जो है पटक पटक के आपको डंडे से जो है पिटियाएंगे, तो इसलिए भैया थोड़ा सा मेहनत से पढ़ना, गांधी जी का डंडा आपके ऊपर ना पड़ने पाए। और गांधी जी का तो डंडा तो ठीक है, लेकिन जिस दिन हमारा मुक्का आपके ऊपर पड़ गया ना तो समझ जाना फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए भैया आपको अच्छे से पढ़ना है, तनिको लापरवाही नहीं करनी है। आगे देखिए भैया, most of the arable land, In the Champaran district was divided into large estates owned by Englishmen and worked by Indian tenants. आप ध्यान देना, most of arable land, arable means होता है कृषि योग्य, लैंड मीन्स भूमि, अत्यधिक मीन्स अधिकतर कृषि योग्य भूमि in the Champaran district means Champaran जिले में, चंपारण जिले में अत्यधिक कृषि योग्य भूमि वाज डिवाइडेड मीन्स बटी हुई थी इनटू लार्ज स्टेट्स मीन्स बड़ी जो है बड़ी बड़ी जोत के रूप में क्या हुई थी, बटी हुई थी। एंड ओन्ड बाय इंग्लिशमैन, और उस पे अधिकार दिखाया जाता था, मीन्स उस पे स्वामित्व था किसका, इंग्लिशमैन मीन्स अंग्रेजों का उन जमीनों पर स्वामित्व था। एंड वर्क्ड बाय, और उस पे काम करते थे बाय इंडियन टीनेंट्स मीन्स भारतीय कृषक, और उस पे भारतीय कृषक क्या करते थे, काम करते थे। मीन्स जमीन वह अंग्रेजों की हुआ करती थी लेकिन भारतीय कृषक उस पे काम किया करते थे, इसीलिए तो इन्हें शेयर क्रॉपर बोलते हैं, वही चीज है। आगे देखिए भैया, टीनेंट्स मीन्स होता है कृषक, टीनेंट्स मीन्स होता है किराएदार, मीन्स जो किराए पे काम करते हैं, और किसान जो है जब उनकी जमीन नहीं है तो वहां, वहां पर काम कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है किराएदार ही है, फिर उन्हें कब हटा दिया जाएगा कोई मतलब नहीं है, तो वही चीज है, टीनेंट्स उसे बोलते हैं। आगे देखिए, दी चीफ, चीफ मीन्स होता है मुख्य, कमर्शियल क्रॉप मीन्स व्यवसायिक फसल, वाज Indigo मीन्स नील की खेती थी, मुख्य व्यवसायिक फसल नील की खेती थी। दी लैंडलॉर्ड्स कंपेल्ड मीन्स जो जमींदार होते थे, कंपेल्ड मीन्स होता है मजबूर करना, मीन्स जमींदार मजबूर करते थे ऑल टीनेंट्स मीन्स सभी किसानों को, टू प्लांट मीन्स उगाने के लिए, थ्री ट्वेंटी, ट्वेंटी मीन्स बीस में तीसवें भाग, ती, तीसरे भाग को, आर फिफ्टीन परसेंट ऑफ their holding या फिर जो है अपनी जोत के बीस, अ, पंद्रह परसेंट को विथ Indigo मीन्स जो है नील की खेती उगाने के लिए। मीन्स जो वहां के जमींदार थे, लैंडलॉर्ड्स थे, वे जो है किसानों को मजबूर करते थे पंद्रह अपनी जोत के पंद्रह परसेंट भाग पर नील उगाने के लिए। एंड सरेंडर, और जो है उसे सरेंडर कर देना मीन्स उसे दे देने के लिए कहते थे द इंटायर Indigo मीन्स संपूर्ण Indigo को, अ, Indigo हार्वेस्ट मीन्स Indigo की फसल को संपूर्ण नील की, नील की खेती को दे देने के लिए वह कहते थे। एज अ रेंट मीन्स जो है, अ, किराए के रूप में, मीन्स रेंट के रूप में वह संपूर्ण जो है फसल को, संपूर्ण नील की खेती को, नील की खेती को किराए के रूप में दे देने के लिए मजबूर करते थे। दिस वाज डन, यह किया जाता था by long term contract, means long term means हो जाएगा दीर्घकालीन, कॉन्ट्रैक्ट मीन्स समझौते, मीन्स यह दीर्घकालीन, दीर्घकालीन समझौते के अंतर्गत किया जाता था। तो वही है कि it was दिस वाज डन, यह किया जाता था by long term, long term means दीर्घकालीन, कॉन्ट्रैक्ट मीन्स समझौते, यह दीर्घकालीन समझौते के रूप में किया जाता था। तो भैया ये हो गया पांचवा पैराग्राफ हो गया। आपके दिमाग में हमारी बात घुस रही है कि नहीं घुस रही है? तनिको जो है लापरवाही नहीं होनी चाहिए भैया। तो भैया ये हो गया आपका चौथा पैराग्राफ, पांचवा पैराग्राफ कंप्लीट हुआ। अब हम लोग छठे पैराग्राफ की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आपका छठा पैराग्राफ क्या है। तो प्यारे छठे पैराग्राफ पे चलते हैं। लंबी क्लास होगी भले, लेकिन आपको थकना नहीं है। कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ आगे बढ़ते हैं। कभी हारने का इरादा हो तो उन लोगों को याद कर लेना जिन्होंने कहा था कि तुमसे नहीं हो पाएगा। तो प्यारे अगर जो है, अगर आपकी हिम्मत छूट रही है तो अपने पड़ोसी को याद कर लेना, क्योंकि कभी किसी का पड़ोसी सही नहीं होता है। वो पड़ोसी चाहता है कि हमारा पड़ोसी हमसे दबा रहे, तो इसलिए अपने पड़ोसी की बातों को याद कर लेना, लोगों के ताने को याद कर लेना, तो समझ जाना फिर आपको कितनी मेहनत करनी है। <coughs> तो वही है प्यारे बच्चे, कुछ बेहतरीन लाइन है कि <coughs> कि कभी हारने का इरादा हो तो उन लोगों को याद कर लेना जिन्होंने कहा था कि तुमसे नहीं होगा। अब हम लोग आगे चलते हैं। अब आपके लिए अगर हम तीन-तीन घंटे की लगातार लाइव क्लास ले सकते हैं और एक क्लास बीच में ब्रेक नहीं करते हैं, तो आप भी तीन घंटे बैठ सकते हैं ना। कोनो दिक्कत समस्या परेशानी तो नहीं होगी ना? अगर परेशानी होगी तब वो बैठो, मतलब कौन हो जो है जो है ऑप्शन आपके पास नहीं है। छठा पैराग्राफ देखिए, प्रेजेंटली, प्रेजेंटली मीन्स अब जो है, प्रेजेंटली मीन्स अब, दी लैंडलॉर्ड्स लर्न्ड मीन्स जमींदारों को पता चला, दैट जर्मनी है डेवलप्ड, कि जर्मनी ने विकास कर लिया है सिंथेटिक Indigo. सिंथेटिक मीन्स हो जाएगा कृत्रिम या संश्लेषित, मीन्स कृत्रिम जो है Indigo मीन्स जो है, अ, नील की खेती। अब जो है ज-, जो, अ, लैंडलॉर्ड्स थे, जो जमींदार थे, उन्हें पता चला कि जर्मनी ने कृत्रिम Indigo को क्या कर लिया है, विकसित कर लिया हुआ है। दे दियर अपान, वे इसके बाद ऑब्टेन्ड अग्रीमेंट्स मीन्स समझौता करवा लिए from the share croppers means बटाईदारों को, to pay them compensation means क्षतिपूर्ति देने के लिए वह जो है जमींदारों से फिर समझौता कर लिए for being release from 50% arrangement means इस 15% की व्यवस्था से मुक्त होने के लिए उन्होंने फिर दोबारा, दोबारा जो है किसानों से समझौते पे, अ, बटाईदार के किसानों से समझौता कर लिए और क्षतिपूर्ति मीन्स मुआवजा देने के लिए किसानों को कह दिए। तो वही चीज यहां पर दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, दे दियर अपान वे इसके बाद ऑब्टेन्ड अग्रीमेंट्स मीन्स समझौता करवा लिए फ्रॉम शेयर क्रॉपर्स मीन्स जो है बटाईदारों से उन्होंने समझौता कर लिया to pay, to pay them compensation कि उन्हें क्षतिपूर्ति दें फॉर बीइंग रिलीज्ड मीन्स 15% से स्वतंत्र होने के लिए फिफ्टीन परसेंट अरेंजमेंट, इस पंद्रह परसेंट की व्यवस्था से हटने के लिए, स्वतंत्र होने के लिए कुछ कंपेंसेशन, कुछ पैसे मुआवजे के रूप में किसानों से लेने के लिए उन्होंने समझौता कर लिया। मीन्स ये बात का किसने समझौता किया? अंग्रेज जो जामी-, जागीरदार थे उन्होंने क्या कर लिया, समझौता कर लिया। मीन्स अब तो जो है सबसे बड़ी बात यहां पर समझने की कोशिश करना कह क्या रहे हैं, क्योंकि ये जो है बड़ा कंफ्यूजिंग होता है किस प्रकार से समझौता, कैसे समझौता हुआ था। तो प्यारे समस्या यहाँ पर यह है कि ये जो अंग्रेज लोग थे ये अपनी नील की खेतों को कहाँ बेचते थे, जर्मनी में बेचते थे। अब जर्मनी ने जो है कृत्रिम नील बना लिया, तो अब उसे नील की आवश्यकता नहीं थी। तो अब क्या करते, अब अंग्रेज लोग क्या करते, नील कहाँ भेजते, नील की खेती को कहाँ भेजते। तो अब इन्होंने क्या किया कि किसानों के कहा कि ठीक है पंद्रह परसेंट से हम आपको मुक्त करते हैं, अब आपको अपने खेतों में पंद्रह परसेंट नील को नहीं उगाना है, इसके एवज में आप हमें कुछ कंपेंसेशन दे दीजिए, मीन्स कुछ हमें मुआवजा दे दीजिए, क्षतिपूर्ति दे दीजिए, मीन्स कुछ पैसा इन्होंने कुल मिलाकर के ऐंठ लिए फिर किसानों से। जबकि इनकी मजबूरी थी कि जो है पंद्रह परसेंट जो है न उगवाना, क्योंकि ये बेच ही नहीं पाते, तो इनकी मजबूरी थी, लेकिन फिर भी उसमें भी इन्होंने किसानों से पैसा ले लिया। अब उसके बाद देखिए those who resisted, जो, जो उन यहां पर क्या किए, रेसिस्ट किए, मीन्स विरोध किए, those who resisted जो यहां पर विरोध किए। आगे देखिए दोज, हाँ कहाँ गया, हाँ नहीं नहीं अच्छा यहाँ पर है the share cropping, the share cropping arrangement means share cropping की व्यवस्था, बटाईदारी की व्यवस्था वाज इरिकसम मीन्स दुखित करने वाली थी, थी टू दी पीजेंट्स मीन्स किसानों को। किसानों की जो ये अरेंजमेंट थी, इस बटाईदारी की अरेंजमेंट व्यवस्था थी, ये जो है दुखित करने वाली थी। एंड मैनी साइंड विलिंगली, और बहुत लोगों ने विलिंगली मीन्स अपनी इच्छा से क्या कर दिया, उस जो है अरेंजमेंट पे सिग्नेचर कर दिया, उस जो है, अ, उस जो है अग्रीमेंट पे क्या कर दिए, बहुत लोग विलिंगली मीन्स इच्छुक रूप से मीन्स अपनी इच्छा से साइन कर दिए। Those who resisted, और जो विरोध किए, रेसिस्ट मीन्स होता है विरोध करना, एंड those who resisted, और जो विरोध किए, इंगेज्ड लायर, वह वकीलों को हायर कर लिए। इंगेज्ड मीन्स होता है, आ, ले लेना, मीन्स उन्होंने वकीलों को हायर कर लिया, और इंगेज मीन्स होता है व्यस्त होना। ये इंगेज मीन्स क्या होता है, व्यस्त होना। जैसे कहते हैं ना कि जो है सदिया के पहलवा क्या होता है, इंगेजमेंट होता है। इंगेजमेंट मीन्स होता है व्यस्त होना, मतलब अब हम एक दूसरे के हो चुके हैं, अब हम ती, किसी तीसरे पर लाइन नहीं मार सकते हैं, तो इसलिए कहते हैं कि इंगेजमेंट हो गई है, मतलब समझ जाना कि उनकी आजादी छिन चुकी है, अब कोनो तीसरे चौथे पर लाइन नहीं मार सकते हैं। हालांकि हालांकि आजकल का जमाना ऐसा हुआ है कि ब्याह होने के बाद वो कुल एक दूसरे पर लाइन मारते हैं, और यहाँ तक चालीस साल पैंतालीस साल के बुढ़वा बुढ़िया जो है लाइन मारते हैं। तो इसलिए भैया आजकल के तो कुल ही चेंज हो गया है। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं प्यारे। और हाँ, those who resisted, जो विरोध किए, इंगेज्ड लायर्स, उन्होंने वकीलों की व्यवस्था कर लिए। दी लैंडलॉर्ड्स हायर्ड थग्स, और जो जमींदार थे उन्होंने हायर कर लिया, मींस उन्होंने रख लिया, ठग्स मींस ठगों को रख लिया, ठगों मींस बिचौलियों को रख लिया उन्होंने।
मीनवाइल इसी बीच में द इंफॉर्मेशन मीन सूचना about the synthetic indigo mean synthetic indigo के बारे में सूचना रीच्ड मीन्स पहुंच गई इलिटरेट पीजेंट्स मीन्स इन अनपढ़ किसानों के पास तक। इसी बीच में सिंथेटिक Indigo मीन्स कृत्रिम जो है नील की खेती के बारे में सूचना इन अनपढ़ किसानों के पास पहुंच गई। Who had signed जिन्होंने सिग्नेचर कर दिया था and they wanted their money back और अब वे अपने पैसे को वापस लेना चाहते थे। मीन्स कुछ लोग जो किसान साइन कर दिए थे अपनी इच्छा से, अब वे अपने पैसे को वापस लेना चाहते थे, इसलिए जो है इन जो है इन किसानों के पास इस सूचना इस तरह से पहुंच गई। फिर से देखो प्यारे बच्चे, आपको अर्थ बताने में थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। मीन वाइल मीन्स इसी बीच में the information about synthetic indigo means कृत्रिम नील के खेती के बारे में सूचना reached to the illiterate peasants means गरीब किसानों के पास पहुंच गई, who had sign जिसने सिग्नेचर किया हुआ था, and they wanted their money back और अब वे पुनः दोबारा अपने पैसे को वापस चाहने लगे। मीन्स फिर वह चाहने लगे कि अब हमारा पैसा क्या हो जाए, वापस हो जाए, बहुत हुआ, ठीक है। तो प्यारे बच्चे ये हो गया आपका छठे पैराग्राफ का एकदम सीधे सटीक हिंदी अर्थ हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे सातवें पैराग्राफ की तरफ बढ़ेंगे, देखते हैं आपका सातवां पैराग्राफ क्या है। और जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक करते चलो प्यारे बच्चे, लाइक में कोनो कंजूसी नहीं होना चाहिए। अगर लाइक में कंजूसी हुई तो समझ जाना कि भैया फिर दिक्कत हो जाएगा। तो लाइक में कोनो कंजूसी नहीं होनी चाहिए। और जितने पेड क्लास के बच्चे हैं प्यारे बच्चे, बात को दिमाग में घुसाए रहना, आपको अपनी बोर्ड परीक्षा का टॉपर बनना है, इसलिए इंग्लिश में आपको 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स के लिए तैयार कर रहे हैं, तो इसलिए कोनो कमी होनी नहीं चाहिए आपकी पढ़ाई में। किसी भी दिन आपको कॉल कर सकते हैं और आप लोग टेंशन ना लेना कि नहीं सर जी कॉल नहीं कर सकते, केवल ऐसे कह रहे हैं। तो भैया आपका पूरा डिटेल मेरे पास है, पूरा नंबर है, सब कुछ मेरे पास है, तो इसलिए किसी भी दिन कॉल कर सकते हैं। आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, सातवें पैराग्राफ पे चलते हैं, देखते हैं सातवां पैराग्राफ क्या है। एट दिस पॉइंट मीन्स इस पॉइंट पर, मीन्स ऐसे समय पर गांधी अराइव्ड, गांधी पहुंचते हैं इन चंपारण मीन्स चंपारण में, मीन्स इसी स्थिति में गांधी जी चंपारण में पहुंचते हैं। अब आगे देखिए, he began, he began by trying to get the facts means उन्होंने क्या किया, उन्होंने तथ्यों को प्राप्त करने की कोशिश में अपना काम शुरू कर दिया। ही बिगेन, उन्होंने शुरू कर दिया, by trying to get facts means तथ्यों को प्राप्त करने में उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया। फर्स्ट मीन्स पहले, ही विजिटेड वह गए, दी सेक्रेटरी मीन्स सचिव के पास, of the British landlord means British जमींदार के सचिव के पास पहले वह गए। एसोसिएशन मीन्स ब्रिटिश जमींदार के समिति के सचिव के पास वह पहले गए। एसोसिएशन मीन्स हो जाएगा समिति, लैंडलॉर्ड मीन्स जमींदार, ब्रिटिश मीन्स अंग्रेज और सेक्रेटरी मीन्स सचिव हो जाएगा। पहले वह जो है हाँ, पहले वह जो है अंग्रेजों के जमींदार के जमींदार की समिति के सचिव के पास गए। दी सेक्रेटरी मीन्स सचिव, टोल्ड हिम मीन्स उनसे कहा, जो सचिव वहां का था उसने कहा that they could give no information, कि वह कोई भी सूचना नहीं दे सकता है to an outsider Gandhi, means वह गांधी एक बाहरी गांधी को कोई सूचना नहीं दे सकता है, ऐसा सचिव ने कहा। आंसर और गांधी, हाँ आउटसाइडर वह किसी बाहरी को नहीं दे सकता है। गांधी जी आंसर्ड, गांधी जी ने उत्तर दिया that he was no outsider, कि वह कोई बाहरी नहीं है। तो प्यारे यहाँ पर फिर से देखना, the secretary told him, secretary ने मीन्स सचिव ने उनसे कहा, गांधी जी से कहा that they could go give no information, कि वह कोई सूचना नहीं दे सकता है टू एन आउटसाइडर, एक बाहरी को, मीन्स उसने कहा कि वह बाहरी को कोई सूचना नहीं दे सकता है। गांधी जी आंसर्ड, और गांधी जी ने उत्तर दिया that he was no outsider, कि वह कोई बाहरी नहीं है, ऐसा गांधी जी ने क्या किया, उत्तर दिया। तो भैया ये चीज हो गया आपका प्यार से सातवें पैराग्राफ का जो है ये चार लाइन हो गई। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आपका क्या है। नेक्स्ट मीन्स आगे, नेक्स्ट मीन्स उसके बाद Gandhi ji called on, called on means होता है मिलना, मिलने गए on the British official commissioner, British के उसमें जो ऑफिशियल सरकारी कमिश्नर थे ऑफ the Tirhut division, Tirhut क्षेत्र के, डिवीजन मीन्स हो जाएगा क्षेत्र, तिरहुत, तिरहुत क्षेत्र के, in which the Champaran district lay, means जिसमें चंपारण जिला ले मीन्स पड़ता था। मीन्स उसके बाद गांधी जी ने क्या किया, उसके बाद गांधी जी ने क्या किया, ब्रिटिश जो है कमिश्नर के, तिरहुत डिवीजन, तिरहुत क्षेत्र के ब्रिटिश कमिश्नर के पास जाते हैं, जिसमें चंपारण जिला क्या होता था, पड़ता था, उसके पास गए। The commissioner, the the commissioner Gandhi reports means कहते हैं, गांधी रिपोर्ट्स मीन्स गांधी टिप्पणी करते हैं कि commissioner proceeded to bully me, वह मुझे बुली करना शुरू कर दिया, मीन्स डराना धमकाना शुरू कर दिया। बुली मीन्स होता है डराना धमकाना, मीन्स कमिश्नर ने हमको क्या करना शुरू कर दिया, डराना धमकाना शुरू कर दिया। एंड एडवाइज्ड मी, और मुझे सलाह दिया, मी फोर्थ विथ की तुरंत, फोर्थ विथ मीन्स होता है तुरंत, कि मैं तुरंत, मैं तुरंत क्या कर दूं, टू लिव तिरहुत, कि मैं तुरंत तिरहुत को छोड़ दूं, छोड़ दूं। और उस कमिश्नर ने मुझे डराना धमकाना शुरू कर दिया कि मैं जो है इस तिरहुत क्षेत्र को तुरंत छोड़ दूं। तो वही चीज है, प्रोसीडेड टू बुली, उसने मुझे डराना धमकाना शुरू कर दिया। एंड एडवाइज्ड मी, और मुझे सलाह दिया कि फोर्थ विथ की तुरंत, टू लिव तिरहुत, कि मैं तिरहुत को क्या कर दूं, छोड़ दूं, ऐसा उसने मुझे सलाह दिया। आगे चलते हैं प्यारे, आगे देखते हैं क्या है।
Gandhi ji did not leave, Gandhi ji ने नहीं छोड़ा। प्यारे बच्चों, ये गांधी जी के लिए सम्मान है जो बार बार जी लग जा रहा है। हालांकि गांधी के साथ जी यहाँ पर आपकी किताब में नहीं लगा हुआ, लगा हुआ है, लेकिन निकल जा रहा है क्योंकि हमेशा गांधी जी को एक सम्मान की दृष्टि से देखा गया जी जी कह करके, तो इसलिए बार बार निकल जा रहा है। तो आप समझ जाना कि Gandhi ji did not leave, Gandhi ji ने उस स्थान को नहीं छोड़ा। इनस्टीड मीन्स इसके बजाय ही प्रोसीडेड टू मोतिहारी, वह मोतिहारी के लिए आगे बढ़ गए। प्रोसीडेड मीन्स होता आगे बढ़ना, इसके बजाय वह मोतिहारी के लिए आगे बढ़ गए। द कैपिटल ऑफ चंपारण, और मोतिहारी क्या है? चंपारण जिले की, चंपारण जिले की राजधानी है। मीन्स वह जो है चंपारण जिले की राजधानी मोतिहारी की तरफ इसके बजाय क्या हो गए? आगे बढ़ गए। आगे देखिए, सेवरल, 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 सेवरल मीन्स कई जो है लायर्स मीन्स वकील, एकम्पेनीड हिम मीन्स उनके साथ थे, मीन्स कई वकील उनके साथ थे। At the railway station, railway station पर अ वास्ट मल्टीट्यूड मीन्स एक अत्यधिक भीड़, ग्रीटेड गांधी मीन्स गांधी जी का क्या किया? स्वागत किया। मीन्स रेलवे स्टेशन पर एक बहुत बड़ी भीड़ गांधी जी का क्या किया? स्वागत किया। He went to a house, वे एक घर गए, वेंट मीन्स जाना, हाउस मीन्स घर, वे एक घर गए। एंड यूजिंग इट, और इसका प्रयोग किए as headquarter means headquarter के रूप में, और गांधी जी ने इसका प्रयोग हेडक्वार्टर के रूप में किया। कंटिन्यूड लगातार जारी रखा हिज इन्वेस्टिगेशंस, अपनी जांच पड़ताल को, और जो है गांधी जी ने अपनी जांच पड़ताल को क्या किया? जारी रखा। अ रिपोर्ट केम, एक जो है report I, in that a peasant had been maltreated, maltreated, एक रिपोर्ट, एक सूचना आई कि एक किसान को क्या किया जा रहा है, किसान के साथ बुरा व्यवहार किया जा रहा है। मालट्रीटेड मीन्स होता है बुरा व्यवहार करना, कि एक सूचना ये आई कि एक किसान के साथ बुरा व्यवहार किया जा रहा है। इन अ नियर बाई, एक नजदीक विलेज मीन्स गांव में, एक नजदीक के गांव में एक किसान के साथ क्या किया जा रहा है, बुरा व्यवहार किया जा रहा है, ऐसा सूचना गांधी जी के पास आई। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं प्यारे बच्चे, आगे क्या होता है। गांधी जी डिसाइडेड, गांधी जी ने निर्णय लिया, गांधी जी डिसाइडेड, गांधी जी ने निर्णय लिया, टू गो मीन्स वहां जाने के लिए, एंड सी मीन्स और उससे मिलने के लिए, वहां जाने और उससे मिलने के लिए गांधी जी ने निर्णय लिया। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, he started out on the back of an elephant, कि वह एक जो है एलिफेंट मीन्स हाथी के पीठ पर बैठ करके, बैक मीन्स हो जाएगा पीठ, of an element, elephant means हाथी के, और एक हाथी के पीठ पे बैठ करके अपनी यात्रा की क्या कर दिए, शुरुआत कर दिए। आगे देखते हैं, He had not proceeded, he had not proceeded far when the police superintendent messenger overtook him. Means he had not proceeded far, वह ज्यादा दूर तक आगे नहीं बढ़े थे। व्हेन तभी दी पुलिस सुपरिटेंडेंट, जो पुलिस का सुपरिटेंडेंट था, मैसेंजर, मैसेंजर का जो पुलिस के सुपरिटेंडेंट का जो राजदूत था, दूत था, ओवरटुक हिम मीन्स गांधी जी को रोक लेता है, एंड ऑर्डर्ड हिम और उन्हें आदेश देता है to return to town in his carriage, means अपने इस, अ, जो है कैरेज में, मीन्स बोगी में जो है वह वापस, वापस रिटर्न हो जाएं, वापस लौट जाएं। तो ये चीज है। एंड ऑर्डर्ड हिम और उन्हें आदेश देता है टू रिटर्न मीन्स वापस होने का, town in his carriage means अपनी गाड़ी में शहर वापस होने का उन्हें आदेश देता है। गांधी जी कंप्लाइड, गांधी जी क्या करते हैं, उसकी आज्ञा का पालन करते, करते हैं। कंप्लाइड मीन्स होता है पालन करना। गांधी जी ने उसकी आज्ञा का पालन किया। The messenger drove, drove Gandhi home. Messenger ने जो है, दूत ने क्या किया, उस जो है मैसेंजर ने, उस दूत ने ड्रॉव मीन्स छोड़ा, गांधी जी होम, गांधी जी को घर छोड़ा, मीन्स उस संदेशवाहक ने गांधी जी को घर छोड़ा। Where he served him with an official notice, जहां पर उसे एक सरकारी नोटिस दिया गया, टू क्विट मीन्स छोड़ने के लिए, चंपारण मीन्स चंपारण को, इमीडिएटली मीन्स तुरंत, जहां पर उसे उन्हें जो है एक सरकारी आदेश दिया गया कि चंपारण को तुरंत छोड़ने के लिए। गांधी जी साइंड, गांधी जी ने उस पर सिग्नेचर किया, अ रिसिप्ट मीन्स उस रसीद पर, गांधी जी ने एक रसीद पर सिग्नेचर किया, फॉर दी नोटिस मीन्स सूचना के उपलक्ष्य में, सुपना, सूचना के उपलक्ष्य में गांधी जी ने एक नोटिस पे साइन किया, एंड रोट और लिखा ऑन इट दैट की ही वुड डिसओबे, कि वह आज्ञा का पालन नहीं करेंगे, दी ऑर्डर मीन्स आदेश का, मीन्स वह आदेश का उल्लंघन करेंगे, डिसओबे मीन्स होता है उल्लंघन करना, कि उन्होंने उस पर लिखा कि वह आदेश का उल्लंघन करेंगे, मीन्स जो उन्हें कहा जा रहा है कि चंपारण जिले को आप तुरंत छोड़ दीजिए, अब जो है गांधी जी ने एक नोट पे लिखा, एक जो है रसीद पे लिखा कि वह इस आज्ञा का उल्लंघन करेंगे, मीन्स डिसओबे करेंगे। तो प्यारे ये हो गया आपका सातवां पैराग्राफ हो गया। अब हम लोग आठवें पैराग्राफ की तरफ बढ़ेंगे और आठवें पैराग्राफ की तरफ बढ़ने से पहले भैया वीडियो को लाइक कर दो, लाइक कर दो और कुछ पानी वानी पीना हो तब तक पानी पी, पी लो, हम और थोड़ा सा पानी पी लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग आठवें पैराग्राफ की शुरुआत करते हैं। तो जल्दी से एक मिनट में आप लोग भी पानी वानी पीना हो तो कुछ पानी वानी पी लो।
अब आगे चलते हैं प्यारे आगे चलते हैं आठवें पैराग्राफ पे। आठवां पैराग्राफ देखिए आपका क्या है, इन कंसिक्वेंस, कंसिक्वेंस मीन्स होता है परिणाम स्वरूप। इन कंसिक्वेंस मीन्स इसके परिणाम स्वरूप गांधी रिसीव्ड, गांधी ने प्राप्त किया अ समन मीन्स बुलावा, टू अपीयर मीन्स प्रकट होने के लिए, इन कोर्ट मीन्स न्यायालय में, द नेक्स्ट डे मीन्स अगले दिन। मीन्स इसके परिणाम स्वरूप गांधी जी को अगले दिन न्यायालय में उपस्थित होने का कानूनी आदेश मिल गया। मतलब जो इन्होंने डिसोबे कर दिए ना, उन्हें जो है लिखित रिपोर्ट मिली थी कि आपको छोड़ना है, और उन्होंने लिख के दे दिया कि भैया हम डिसोबे करते हैं, उल्लंघन करते हैं आपके आदेश का। अब इन्हें एक कानूनी आदेश मिल गया न्यायालय में अगले दिन उपस्थित होने के लिए। आगे देखिए, ऑल नाइट पूरी रात्रि गांधी रिमेन्ड अवेक, गांधी जी जागते रहे, पूरी रात्रि को गांधी जी जागते रहे। ही टेलीग्राफ्ड, उन्होंने तार किया राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद को टू कम फ्रॉम बिहार, कि वे बिहार से आए, विथ इन्फ्लुएंशियल फ्रेंड्स, अपने एकदम प्रभावशील दोस्तों के साथ। मीन्स उन्होंने राजेंद्र प्रसाद को टेलीग्राम किया कि जो है मीन्स तार किया कि आप अपने प्रभावशाली दोस्तों के साथ बिहार से आए। ही सेंट इंस्ट्रक्शंस, उन्होंने इंस्ट्रक्शन भेजा, सूचना भेजा, मीन्स दिशा निर्देश भेजे टू दी आश्रम मीन्स आश्रम को, आश्रम के लिए उन्होंने क्या भेजा, दिशा निर्देश भी भेजा। ही वायर्ड, उन्होंने तार किया, अ फुल रिपोर्ट मीन्स पूरी रिपोर्ट जो है उन्होंने तार किया to the viceroy means viceroy को भी पूरी रिपोर्ट उन्होंने क्या किया, तार किया। मीन्स जो है वायसराय मीन्स जो समय पूरे क्षेत्र का मुखिया होता था उसे वायसराय बोलते हैं। तो वायसराय को भी उन्होंने पूरा पूरी मामला क्या था उसको उन्होंने क्या किया, भेजा, तार किया। आगे देखिए, आगे है प्यारे बच्चे क्या, मॉर्निंग फाउंड मीन्स सुबह, फाउंड मीन्स पाया गया, द टाउन ऑफ मोतिहारी, ये मोतिहारी का जो शहर था, ब्लैक विथ पीजेंट्स मीन्स किसानों से एकदम काला हो गया। मीन्स अगली सुबह जो है ये मोतिहारी का शहर जो है किसानों से पूरी तरह से काला हो गया। मीन्स पूरी तरह से किसान ही किसान घेर लिए हुए थे गांधी जी को। आगे देखिए आगे क्या होता है। They did not know Gandhiji's record in South Africa. Way they did not know, वे नहीं जानते थे गांधीजीज रिकॉर्ड मीन्स गांधी जी के बारे में इन साउथ अफ्रीका की गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में क्या किए हुए थे ये जो है नहीं जानते थे। आगे है दे हैड मेरली, वे केवल हियर्ड सुने हुए थे दैट अ महात्मा, की कोई महात्मा है who wanted to help them, जो उनकी मदद करना चाहते हैं, वाज इन ट्रबल, अब वह परेशानी में है, विद द अथॉरिटीज मीन्स अधिकारियों से, मीन्स अधिकारियों की वजह से अब वे परेशानी में है, ऐसा उन्होंने क्या किया हुआ था, सुना हुआ था। मीन्स ये जो किसान आए हुए थे, ये किसान जो है गांधी जी का क्या दक्षिण अफ्रीका में रिकॉर्ड था उसे नहीं जानते थे। उन्होंने केवल इतना सुना हुआ था कि कोई महात्मा है जो हमारी मदद करना चाहते हैं और इस समय जो है अथॉरिटीज उन्हें क्या कर रही है, परेशान कर रही है। Their spontaneous demonstration, spontaneous means हो जाएगा सहज, डिमॉन्स्ट्रेशन मीन्स प्रदर्शन, उनका सहज प्रदर्शन इन थाउजेंड्स मीन्स हजारों में था। मीन्स किसान जो आए हुए थे हजारों में आए हुए थे, उनका सहज प्रदर्शन था। इन थाउजेंड्स मीन्स हजारों में। Around the court house means उस कोर्ट के घर के चारों तरफ, मीन्स कोर्ट रूम के चारों तरफ हजारों में किसान आए थे। Was beginning, beginning of their liberation from fear of the British and was the beginning, यही शुरुआत थी दियर लिबरेशन मीन्स उनके स्वतंत्रता, उनकी मुक्ति का, फ्रॉम फियर डर से, ऑफ ब्रिटिश मीन्स अंग्रेजों के, अंग्रेजों से डर, डर की यही उनकी क्या थी, शुरुआत थी। मीन्स यहीं से उनकी शुरुआत हुई कि अंग्रेजों से अब डरना वरना नहीं है। आगे चलिए प्यारे बच्चों देखते हैं आगे क्या है। दी ऑफिशियल्स, ऑफिशियल्स मीन्स हो जाएगा जो वहां के अधिकारी लोग थे वो हो जाएंगे। दी ऑफिशियल्स अधिकारी लोग फेल्ट पावरलेस मीन्स असहाय महसूस किए। फेल्ट मीन्स होता है महसूस करना, पावरलेस मीन्स असहाय, मीन्स अधिकारी लोग जो है वहां पर असहाय महसूस किए। विदाउट, विदाउट गांधी जी कोऑपरेशन, बिना गांधी जी के सहयोग के। कोऑपरेशन मीन्स होता है सहयोग, बिना गांधी जी के सहयोग के वो लोग, वो अधिकारी लोग अपने आप को क्या पाए, पावरलेस पाए, मीन्स असहाय पाए। He helped them regulate means Gandhi ने मदद किया, देम रेगुलेट मीन्स उन्हें नियंत्रित करने में, दी क्राउड मीन्स भीड़ को, गांधी जी ने भीड़ को नियंत्रित करने में उनकी मदद किया। ही वाज पोलाइट, वह एकदम नम्र थे, एंड फ्रेंडली और एकदम दोस्ताना थे, और गांधी जी एकदम नम्र और दोस्ताना थे। He was giving them concrete, concrete proof, वह उन्हें दे रहे थे, मीन्स वह अंग्रेजों को दे रहे थे, कंक्रीट प्रूफ मीन्स एकदम पक्का सबूत दे रहे थे। कंक्रीट मीन्स हो जाएगा सबूत, जो है, कंक्रीट मीन्स हो जाएगा पक्का, प्रूफ मीन्स सबूत, वह एकदम पक्का सबूत दे रहे थे। दैट दियर माइट हिथर्टो, और यहीं से dreaded and unquestioned could be challenge by Indians, यही है ना कि हाँ जो है, अ, hitherto dreaded and unquestioned could be challenged by Indians, और यहीं से जो डराने और डराने वाली और विरोध विहीन उनकी शक्तियों को भारतीयों द्वारा चुनौती दी, दी, दी जा सकती थी, अ, दी जा सकती थी। इस बात का गांधी जी क्या कर रहे थे, ठोस प्रमाण दे रहे थे। मीन्स कुल मिलाकर के हो जाएगा कि उन्होंने अधिकारियों को इस बात के लिए ठोस प्रमाण दे रहे थे कि अब तक डराने वाली और विरोध विहीन उनकी शक्तियों को भारतीयों द्वारा क्या की जा सकती है, चुनौती दी जा सकती है। आगे चलते हैं।
The government was baffled, baffled means होता है चकरा जाना। दी गवर्नमेंट मीन्स सरकार, वाज बैफल्ड मीन्स चकरा गई। जो वहां की सरकार थी वह पूरी तरह से चकरा गई। चकरा गई मतलब हो जाता है समझ में ना कुछ आना, ये हो जाता है। अब आगे देखते हैं आगे क्या होता है। दी प्रोसिक्यूटर, प्रोसिक्यूटर मीन्स होता है अभियोग पक्ष का जो वकील होता है उसे बोलते हैं प्रोसिक्यूटर। दी प्रोसिक्यूटर मीन्स अभियोग पक्ष का वकील। रिक्वेस्टेड मीन्स विनती किया, दी जज मीन्स जज से, to postpone the trial means इस सुनवाई को टालने के लिए, ट्रायल मीन्स सुनवाई, इस सुनवाई को टालने के लिए अब अभियोग पक्ष का वकील ने क्या किया, रिक्वेस्ट किया मीन्स विनती किया। आगे देखते हैं अपेरेंटली, अपेरेंटली मीन्स होता है स्पष्ट रूप से, अपेरेंटली मीन्स स्पष्ट रूप से, दी अथॉरिटीज जो अधिकारी गण थे, विश्ड इच्छित थे, टू कंसल्ट में सलाह लेने के लिए, दिए सुपीरियर्स मीन्स अपने उच्चाधिकारियों से, मीन्स जो अधिकारी गण थे अपने उच्चाधिकारियों से सलाह मीन्स विचार विमर्श करना चाहते थे। वही है कि दी, अ, क्या है, दी अथॉरिटीज मीन्स जो है, अ, अधिकारी लोग, विश्ड मीन्स इच्छा कर रहे थे, टू कंसल्ट मीन्स सलाह लेने की, दिए सुपीरियर्स मीन्स अपने उच्चाधिकारियों की जो है, अ, अधिकारी लोग सलाह लेना चाहते थे। तो प्यारे ये हो गया आपका कौन सा पैराग्राफ, आठवां पैराग्राफ कंप्लीट हुआ। अब हम लोग चलेंगे नौवें पैराग्राफ की तरफ आगे बढ़ेंगे, और अभी तो आधा भी नहीं आपका हुआ है, तो अभी तो शुरुआत है भैया, अभी तो लंबी कहानी है इस चैप्टर की, तो इसलिए आपको थकना हारना नहीं है। आपको अपनी माँ बाप के सपने को साकार करना है, आपको अपने जीवन में लक्ष्य को प्राप्त करना है, उसके लिए कुछ ना कुछ मुश्किलात का तो सामना करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो उसका सामना करना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं सब कुछ फ्री में मुफ्त में मिल जाता है, ठीक है। आगे चलें प्यारे बच्चे, आगे चलते हैं। आगे चलने से पहले फिर से एक बार बताएंगे कि पेड क्लास के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन हो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं जो आपको दिया गया है। बाकी पेड क्लास में कैसे आपको एडमिशन लेने हैं सारी चीजें आपको क्लास की शुरुआत में ही बता दी गई थी कि आप पेड क्लास में कैसे एडमिशन ले सकते हैं। और प्यारे एकदम शानदार बेहतरीन चीजें आपको दी जा रही हैं पेड क्लास में, तो इसलिए आप लोग जो भी बच्चे अफोर्ड कर सकते हैं जरूर पेड क्लास में एडमिशन लेना, क्योंकि बहुत बेहतरीन प्यारे दी जा रही है। बस जो कर रहे हैं ना हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स का मैटर आपको वहां पर दे रहे हैं। अब जल्दी से हम लोग चलते हैं नौवें पैराग्राफ पे, देखते हैं आपका नवा पैराग्राफ क्या है। गांधी जी प्रोटेस्टेड, प्रोटेस्टेड मीन्स होता है विरोध करना। गांधी जी ने विरोध किया अगेंस्ट दी डिले मीन्स इस देरी का। गांधी जी ने इस देरी का क्या किया, विरोध किया। ही रीड, उन्होंने पढ़ा, अ स्टेट मीन्स कथन, प्लीडिंग मीन्स स्वीकार करते हुए, गिल्टी मीन्स अपराध, अपने अपराध को स्वीकार करते हुए गांधी जी ने एक कथन को पढ़ा।
मीन्स उन्होंने अपना अपराध स्वीकार कर लिया। He was involved, वह फंसे हुए थे। ही टोल्ड द कोर्ट, उन्होंने कोर्ट को कहा कि वह फंसे हुए थे इन अ कॉन्फ्लिक्ट मीन्स विरोधाभास में, ऑफ ड्यूटीज मीन्स अपने कर्तव्य के, मीन्स उन्होंने कोर्ट में कहा कि वह अपने कर्तव्यों के विरोधाभास में फंसे हुए थे। On the one hand means एक तरफ, not to set a bad example, एक बुरा उदाहरण नहीं प्रस्तुत करना था, as a law breaker means एक नियम तोड़ने वाले के रूप में वह बुरा उदाहरण भी सेट नहीं करना चाहते थे। ऑन दी अदर हैंड और दूसरी तरफ, टू रेंडर मीन्स प्रस्तुत करना चाहते थे, ह्यूमैनिटेरियन मीन्स मानवीय एंड नेशनल सर्विस और राष्ट्रीय सेवा को, और दूसरी तरफ वह मानवीय और राष्ट्रीय सेवा को भी करना चाहते थे। For which he had come, जिसके लिए वे यहाँ पर आए हुए थे। For which he had come, जिसके लिए वे यहाँ पर आए हुए थे। ही डिसरिगार्डेड, और इसलिए उन्होंने क्या कर दिया, डिसरिगार्ड किया मीन्स उल्लंघन किया, the order to leave means छोड़ने के आदेश को, इसलिए उन्होंने छोड़ने के आदेश को क्या किया, उल्लंघन किया। Not for want to, uh, want of respect for lawful authority means जो नियमबद्ध अथॉरिटी थी उसके प्रति उसके व्यक्ति ऐसा नहीं था को सम्मान नहीं करते थे। बट इन दी ओबीडियंस, लेकिन वह पालन करना चाहते थे, to the higher law of our being, एक मानव होने का जो उच्च जो है नियम था उसका वह पालन करना चाहते थे। The voice of conscience means अपनी अंतरात्मा की आवाज का वह क्या करना चाहते थे, पालन करना चाहते थे। वही चीज यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। आगे चलें प्यारे बच्चे, मीन्स वह मानवीय और राष्ट्रीय सेवा करना चाहते थे जिसके लिए वह यहाँ पर आए हुए थे। आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, आगे देखते हैं, ठीक है। आगे आपका हो गया, आगे देखते हैं दी मजिस्ट्रेट, नहीं अच्छा ये नहीं है आपका, थोड़ा छूट गया है हालाँकि भी, हाँ, ही आस्क्ड, उन्होंने कहा दी पेनाल्टी मीन्स दंड के लिए, ड्यू मीन्स उचित, और उसके बाद गांधी जी ने उचित दंड की मांग किया, मीन्स उन्होंने कह दिया कि हमने गलती किया हुआ है तो आप उचित दंड दे सकती हैं, दे सकते हैं। तो वही चीज हुआ है, यहाँ दिया है ही आस्क्ड मीन्स उन्होंने कहा, दी पेनाल्टी मीन्स दंड, ड्यू मीन्स उचित, उन्होंने उसके बाद उचित दंड की मांग किया, मीन्स गांधी जी ने स्वयं कह दिया कि आपको जो उचित लगता है आप वो दंड दे सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। दी मजिस्ट्रेट, जो वहां का मजिस्ट्रेट था, जो कलेक्टर था, अनाउंस्ड घोषणा किया, that he would pronounce sentence after a two hour recess, means उन्होंने प्रोनाउंस किया कि जो है वह दो घंटे के बाद अपने फैसले को क्या करेंगे, सुनाएंगे। मीन्स रेस के, रेसेस के मीन्स दोपहर के जो भोजन का समय होता है उसके बाद दो घंटे बाद जो है वह अपने निर्णय को सुनाएंगे। एंड आस्क गांधी, और गांधी से कहे, टू फर्निश मीन्स देने के लिए, बेल मीन्स जमानत, फॉर those 120 minutes, और उस 120 मिनट में गांधी जी को जमानत लेने के लिए उन्होंने कहा।
गांधी रिफ्यूज्ड, गांधी जी ने मना कर दिया। दी जज रिलीज्ड, और उस जो है जज ने, उस न्यायाधीश ने छोड़ दिया। ही मीन्स उन्हें, विदाउट बेल मीन्स बिना जमानत के ही गांधी जी को वह दो घंटे के लिए क्या कर दिया, फ्रीडम कर दिया, मीन्स उन्हें छोड़ दिया। अब आगे देखना, when the court re, when the court re, reconvened, reconvened, when the court reconvened, जब जो है कोर्ट फिर इकट्ठा हुई, रिकन्वेंड मीन्स होता है इकट्ठा होना, बैठना। जब कोर्ट पुनः दोबारा बैठी मीन्स इकट्ठा हुई, दी जज सेड, जज ने कहा, न्यायाधीश ने कहा, ही वुड नॉट डिलीवर, को वह सुनाएँगे नहीं, दी जजमेंट मीन्स अपने न्याय को, फॉर सेवरल डेज मीन्स कई दिनों तक, वह कई दिनों तक अपने न्याय को क्या कहीं करेंगे, सुनाएँगे नहीं, ऐसा जज ने क्या दिया, आदेश दिया, मीन्स वही दिया हुआ है। दी जज सेड, हाँ, दी जज सेड, जज ने कहा, ही वुड नॉट डिलीवर, कि वह सुनाएँगे नहीं, दी जजमेंट मीन्स अपने आदेश को, फॉर सेवरल डेज मीन्स कई दिनों तक वह अपने आदेश को नहीं सुनाएँगे। मीनवाइल इसी बीच ही, इस बीच ही अलाउड, उन्होंने अनुमति दे दिया गांधी जी, गांधी को to remain at liberty means स्वतंत्र रहने का, मीन्स इस दौरान उन्होंने गांधी जी को स्वतंत्र रहने की अनुमति दे दी। तो प्यारे ये हो गया नवा पैराग्राफ का हिंदी एक्सप्लेनेशन हो गया। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा, कहीं आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत, समस्या, परेशानी नहीं हुई होगी, ऐसा आपसे उम्मीद करते हैं। और इन्हीं उम्मीदों के साथ दसवें पैराग्राफ की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आपका दसवां पैराग्राफ क्या है। प्यारे बच्चे दसवां पैराग्राफ देखिए, राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद आपको याद है ना, राजेंद्र प्रसाद जो है भारत के प्रथम जो है प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति थे। Rajendra Prasad, Brij Kishore Babu, Maulana Mazharul Haq and several other prominent lawyers, और सेवरल मीन्स कई अन्य, अदर मीन्स अन्य, प्रोमिनेंट मीन्स जो है, प्रोमिनेंट मीन्स विख्यात, लॉयर्स मीन्स वकील, had arrived from Bihar, Bihar से आ गए थे। मीन्स राजेंद्र प्रसाद, ब्रिज किशोर बाबू, मौलाना मजहरूल हक और अन्य कई प्रसिद्ध वकील जो है बिहार से आ चुके थे। दे कन्फर्ड, वे विचार विमर्श करते हैं, कन्फर्ड मीन्स होता है विचार विमर्श करना, दे कन्फर्ड वे विचार विमर्श करते हैं दी गांधी मीन्स गांधी जी से, मीन्स वे गांधी जी से विचार विमर्श करते हैं। कौन विचार विमर्श करता है? ये वकील लोग जो आए हुए हैं बिहार से जो है राजेंद्र प्रसाद के साथ, ये जो है सभी गांधी जी के साथ विचार विमर्श करते हैं। What would they do, वे क्या करते, if he was not sentence to prison, यदि उन्हें जो है जेल के लिए सेंटेंस किया गया होता, मीन्स उन्हें जेल के लिए यदि जो है दंडित किया गया होता जेल से, तो वे क्या करते। गांधी जी ने ऐसा कहा कि what would they do, वे क्या करते, if he was sentence to prison, यदि उन्हें जेल के लिए दंडित कर दिया गया होता, मीन्स जेल के लिए सजा सुना दी गई होती, तो वे क्या करते। गांधी आस्क्ड, गांधी ने पूछा, ऐसी बात गांधी ने पूछा।
Why the senior lawyer replied, तभी वरिष्ठ वकील ने क्या किया, रिप्लाई दिया, मीन्स उत्तर दिया। They had come to advise, वे यहाँ पर सलाह देने के लिए आए हुए हैं। एडवाइस मीन्स होता है सलाह देना, तो वे यहाँ पर सलाह देने के लिए आते आए हैं। एंड हेल्प हिम, और उनकी मदद करने के लिए आए हैं। If he went to jail there, यदि वे वहाँ पर जेल चले जाते, would be nobody to advise, तो सलाह लेने के लिए कोई नहीं होता। And they would go home, और इसके बाद वे क्या कर जाते, घर चले जाते। ऐसा वकीलों ने, वहां के वरिष्ठ वकीलों ने जो बिहार से आए थे, वरिष्ठ वकीलों ने ऐसी बात कहा। आगे चलते हैं। What about the injustice, means इस अन्याय के बारे में क्या होगा, to the share croppers, Gandhi ji demanded, Gandhi ji ने मांग किया, मीन्स पूछा जो है कि what about the injustice, इस अन्याय के बारे में क्या, to the share croppers means इन बटाईदारों के, इन बटाईदारों के अन्याय के बारे में क्या, मीन्स आप लोग आए, अगर हम जेल में चले गए होते तो आप लोग चले भी जाते, लेकिन इन बटाईदारों के साथ जो अन्याय हो रहा है इसका क्या होता। The lawyers withdraw to consult, means the lawyers withdraw means पीछे हट गए, टू कंसल्ट मीन्स विचार विमर्श करने के लिए, मीन्स वहां से उसके बाद जब इस बात को जो है गांधी जी ने कहा तो उसके बाद अपने में विचार विमर्श करने के लिए जो वकील थे वहां पर पीछे हट गए। राजेंद्र प्रसाद है रिकॉर्डेड, राजेंद्र प्रसाद ने लिख लिया था दी अपशॉट मीन्स परिणाम को, ऑफ their consultations means उनके विचार विमर्श के, मीन्स विचार विमर्श के परिणामों को राजेंद्र प्रसाद ने क्या कर लिया था, रिकॉर्ड कर लिया था, मीन्स लिख लिया था। आगे देखिए, आगे क्या है प्यारे बच्चे, आगे देखते हैं। हाँ, आगे है आपका दे थॉट, उन्होंने सोचा, एमंग्स्ट देमसेल्फ, उन्होंने अपने, अपने बीच में ही सोचा, क्या सोचा, that Gandhi ji was totally a stranger, कि गांधी जी एक पूरी तरह से अजनबी है, and yet he was prepared, लेकिन फिर भी वे तैयार हो गए हैं कहाँ के लिए, prepared for to go to prison means jail में जाने के लिए। मीन्स यद्यपि गांधी जी पूरी तरह से यहाँ के लिए अनजान है, फिर भी जेल में, जेल में जाने के लिए तैयार हो गए हैं। For the sake of peasants means किसानों के लिए, इन किसानों के लिए जेल में जाने के लिए तैयार हो गए हैं। If they are on the other hand, और यदि दूसरी तरफ ये लोग being not only residents of the adjoining district, जो इस जिले के बगल में ही निवास करते हैं, मीन्स केवल जो इस जिले के बगल में ही नहीं निवास करते हैं, but also those who claimed, और लेकिन ये जो अपने आप को क्लेम करते हैं, दावा करते हैं, to have served these peasants, की वह इन किसानों की सेवा करते हैं, शुड गो होम, कि वे घर चले जाएंगे। It would be shameful desertion, यह एक जो है शेमफुल मीन्स हो जाएगा शर्मनाक, डिजर्शन मीन्स होता है धोखा, यह जो है एक शर्मनाक धोखा होगा। मीन्स ये क्या हो जाएगा कि दूसरी ओर वे लोग जो न केवल आसपास के जिलों के निवासी थे, वरन जो ऐसा दावा करते थे कि उन्होंने किसानों की सेवा की थी, यदि वे किसानों के इस तरह साथ छोड़ करके चले जाएंगे तो ये एक शर्मनाक धोखा होगा। तो यह it would be, यह होगा to be a shameful डिजर्सन, शेमफुल मीन्स हो जाएगा शर्मनाक, डिजर्सन मीन्स हो जाएगा धोखा। इस प्रकार से यह एक शर्मनाक धोखा होगा। तो प्यारे बच्चे ये आपका हो गया दसवां पैराग्राफ हो गया। दसवें पैराग्राफ को हमने एकदम बेहतरीन ढंग से आपको कवर कर दिए। अब हम लोग बढ़ेंगे ग्यारहवें पैराग्राफ की तरफ और आप लोग अपनी किताब से मिलाते चलिए, तनिको लापरवाही नहीं होनी चाहिए प्यारे बच्चे, तनिको जरा सा भी एकदम लापरवाही नहीं होनी चाहिए, क्योंकि भैया आपको बोर्ड परीक्षा का टॉपर बनना है और टॉपर बनना इतना आसान काम नहीं होता है। तो इसलिए आपको ईमानदारी से मेहनत करनी होगी। हम इस बात की आपको गारंटी देते हैं, इंग्लिश में आपको 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स का मैटर दे रहे हैं, बस आपको तैयारी करनी है प्यारे। अगर आप तैयारी कर लिए तो समझ जाना कि आपका कल्याण हो जाएगा, अगर तैयारी नहीं की है तो फिर समझ जाना कि कल्याण का कुछ और हो जाएगा। तो भैया समझ जाना। और जो कुछ बच्चे लोग बाबू सोना के चक्कर में पड़े रहते हैं ना, समझ जाना बाबू सोना कोनो काम देने वाले नहीं है। तो प्यारे बच्चे इस बात को हमेशा ध्यान रखना। और कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ आगे बढ़ेंगे, अगले ग्यारहवें पैराग्राफ पे बढ़ेंगे। एक दृढ़ निश्चय वाला व्यक्ति कभी अपने बनाए लक्ष्यों को बार-बार नहीं बदलता, बल्कि उस पर सफलता पाने के लिए वो हर संभव प्रयास करता है। तो प्यारे बच्चे आपको अपनी सफलता प्राप्त करने के लिए हर संभव प्रयास करना है, जिससे आप अपने जीवन में सफल हो सकें। जो आपका टारगेट है बोर्ड परीक्षा को टॉप करना, उस टारगेट को आसानी से अचीव किया जा सके, ऐसी आपसे उम्मीद करते हैं। अब हम लोग जल्दी से प्यारे बच्चे बढ़ते हैं ग्यारहवें पैराग्राफ की तरफ, देखते हैं आपका ग्यारहवां पैराग्राफ है क्या। आगे देखिए, दे अकॉर्डिंगली, वे अनुसार, इसके अनुसार went back to Gandhi, Gandhi के पास गए। तो वही चीज हुआ है, दे अकॉर्डिंगली, फिर वे इसके बाद जो है तदनुसार, उसके बाद जो है went back to Gandhi, Gandhi ji के पास पुनः जाते हैं, एंड टोल्ड हिम, और उनसे कहते हैं कि दे वर रेडी, वे तैयार हैं, to follow him into jail, means उनके पीछे जेल में भी जाने के लिए तैयार हैं। मीन्स तब जो है सभी वकील आकर के कहते हैं कि वे गांधी जी के पीछे जेल में भी जाने के लिए तैयार हैं। The, the battle of Champaran is won, he exclaimed. He exclaimed means Gandhi ji. Gandhi ji उसके बाद कहे कि the battle of Champaran is won, means ये चंपारण का युद्ध क्या किया जा चुका है, जीता जा चुका है। मीन्स जब वकीलों ने कहा कि हम लोग भी आपके पीछे अब जेल जाने के लिए तैयार हैं, तो गांधी जी ने कहा कि तब तो भैया ये चंपारण का जो बैटल है ये तो जीता जा चुका है, तब तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। Then he took a piece of paper, फिर उन्होंने एक जो है कागज का टुकड़ा लिया, एंड डिवाइडेड द ग्रुप्स, इसे समूहों में बांट लिए, इनटू पेयर्स मीन्स जोड़े के रूप में उसे समूहों में बांट लिए, and put down the order, और एक क्रम में जो है सेट कर लिए, तय कर लिए, इन विच ईच पेयर, जिसमें प्रत्येक जोड़े को was in court arrest means जिसे कोर्ट में क्या देनी थी, गिरफ्तारी देनी थी, मीन्स जिसे गिरफ्तारी देनी थी उसने प्रत्येक जोड़ों को क्या कर लिया, एक आर्डर में क्रम वाइज कर लिए, जिस जोड़े में लोगों को गिरफ्तारी देनी थी। मीन्स जो है इसका पूरे का अर्थ हो जाएगा आपका कि उन्होंने कागज का एक टुकड़ा लिया और जो है वकीलों के समूह को दो दो के जोड़े में विभक्त कर लिया और कागज पर लिख करके मीन्स क्रम तय कर दिया कि जिस क्रम में जो है उन्हें क्या करनी थी, गिरफ्तारी देनी थी, कोर्ट अरेस्ट होना था। प्यारे ये आपका हो गया, ये आपका जो है छोटा सा पहला पैराग्राफ हो गया। अब इसमें दे, देखते हैं जो दूसरा पैराग्राफ दिए हुए हैं। Several days later, several means हो जाएगा कई, डेज मीन्स दिन, लेटर मीन्स बाद, कई दिन बाद गांधी रिसीव्ड, गांधी जी प्राप्त करते हैं अ रिटन कम्युनिकेशन, एक लिखित संदेश प्राप्त करते हैं फ्रॉम दी मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट की तरफ से, इन्फॉर्मिंग मीन्स उन्हें सूचना दी जाती है कि that the lieutenant governor of the province, province means होता है क्षेत्र, क्षेत्र के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं हैड ऑर्डर्ड, उन्होंने आदेश दिया है कि the case to be dropped, कि इस केस को क्या कर दिया जाए, समाप्त कर दिया जाए। मीन्स उन्हें यह बात का सूचना मिलता है गांधी जी को कि जो है कि आ, हाँ फिर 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 से देखो, पूरे का अर्थ देख लो कि सेवरल डेज लेटर, कुछ दिन बाद गांधी जी रिसीव्ड, गांधी जी को प्राप्त होती है अ रिटन कम्युनिकेशन, एक लिखित जो है संदेश प्राप्त होता है from the magistrate means magistrate की तरफ से, मीन्स कुछ दिनों बाद गांधी जी को मजिस्ट्रेट की तरफ से एक लिखित सूचना मिलती है। इन्फॉर्मिंग उसमें सूचना में दी जाती है कि that the lieutenant governor of the province, की क्षेत्र के राज्य के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, हैड ऑर्डर मीन्स उन्होंने आदेश दिया the case to be dropped, means इस केस को क्या कर दिया जाए, समाप्त कर दिया जाए। ड्रॉप मीन्स होता है समाप्त कर देना, कि उन्होंने आदेश दिया कि इस केस को समाप्त कर दिया जाए। सिविल डिसओबीडियंस, सिविल मीन्स हो जाएगा सविनय, डिसओबीडियंस मीन्स हो जाएगा अवज्ञा, सविनय अवज्ञा आंदोलन हैड ट्रायम्फ्ड, उसकी विजय हुई थी the first time in modern India, जो आधुनिक भारत में पहले सविनय अवज्ञा आंदोलन की यही क्या हुई थी, विजय हुई थी। आगे चलते हैं। Gandhi ji and the lawyers means Gandhi ji और वकील नाउ प्रोसीडेड, अब आगे बढ़ गए to conduct a far flung inquiry, means एक फार फ्लंग मीन्स हो जाएगा व्यापक, इंक्वायरी मीन्स जांच पड़ताल के लिए, मीन्स व्यापक जांच पड़ताल के लिए गांधी जी और उनके वकील साथी लोग आगे बढ़ चुके थे। Into the grievances of the farmers means जो है किसानों के कष्टों के बारे में जानकारी लेने के लिए, व्यापक जो है इंक्वायरी के लिए जो है जांच पड़ताल करने के लिए जो है गांधी जी और गांधी जी के वकील दोस्त क्या हो गए थे, आगे बढ़ गए थे। डिपोजिटर्स, डिपोजिटर्स मीन्स होता है बयान, डिपोजिशंस, डिपोजिशंस है तो प्यारे डिपोजिशंस मीन्स होता है बयान। Depositions by about ten thousand peasants, लगभग दस हजार किसानों के बयान वर रिटन डाउन मीन्स लिखे गए, लगभग दस हजार किसानों के बयान लिखे गए। एंड नोट्स मेड, और टिप्पणी की गई, मेड ऑन अदर एविडेंस, और अन्य प्रमाणों पर क्या की गई, टिप्पणियां की गई। डॉक्यूमेंट्स मीन्स दस्तावेज, वर कलेक्टेड मीन्स इकट्ठा किए गए और उसके बाद सभी दस्तावेज इकट्ठा किए गए। The whole area throbbed means पूरा क्षेत्र कंपित हो गया था। थ्रोब्ड मीन्स होता है कंपित होना, पूरा क्षेत्र कंपित हो गया था। With the activity of investigators means ये जो जांच पड़ताल करने वाले लोग थे इनकी गतिविधि से, एंड द वेहिमेंट और जो है जोशीला उग्र protest of the landlord means जमींदारों के जोशीले उग्र के विरोध से पूरा क्षेत्र क्या हो गया था, जो है थ्रोब्ड मीन्स कंपित हो उठा था। पूरा क्षेत्र किससे कंपित था कि activity of the investigators means जो जांच पड़ताल करने वाले लोग थे उनकी गतिविधियों से, और जो जमींदार की उग्र जो है उनका विरोध था इसके विपरीत जो है उससे जो है पूरा क्षेत्र क्या हो गया था, कंपित हो गया था। तो प्यारे ये हो गया आपका ग्यारहवां पैराग्राफ। ग्यारहवें पैराग्राफ का ये हिंदी अर्थ हो गया। अब हम लोग बारहवें पैराग्राफ की तरफ बढ़ेंगे, देखते हैं प्यारे बारहवां आपका पैराग्राफ क्या है। जल्दी से बारहवें पैराग्राफ की तरफ बढ़ते हैं। आप जल्दी से बारह इन जून, जून में गांधी जी वाज समन्ड, गांधी जी को बुलावा आता है, मीन्स गांधी जी को तलब किया जाता है to Sir Edward Gait the lieutenant governor, जो उस समय के lieutenant governor sir Edward Gait होते हैं, उनके द्वारा गांधी जी को जून में क्या किया जाता है, बुलाया जाता है। तो वही है इन जून, जून में Gandhi ji was summoned, summoned means होता है तलब किया जाना, बुलाया जाना, गांधी जी को तलब किया जाता है, बुलाया जाता है to Sir Edward Gait the lieutenant governor, means lieutenant governor sir Edward Gait के द्वारा गांधी जी को जून में तलब किया जाता है। बिफोर ही वेंट मीन्स जाने से पहले, ही मेट वह मिले, लीडिंग मीन्स हो जाएगा प्रमुख, एसोसिएट्स मीन्स सहयोगी, अपने प्रमुख सहयोगियों से मिले। And again laid detail plan, और पुनः जो है उन्होंने संपूर्ण योजना बनाई फॉर सिविल डिसओबीडियंस मीन्स सविनय अवज्ञा आंदोलन की, if he should not return, यदि वे वापस नहीं लौटते, मीन्स यदि वे वापस नहीं लौटते तो पूरी एक योजना बना ली गई कि, कि किस तरह से आपको सविनय अवज्ञा आंदोलन देना है। तो ये पूरी योजना बना ली, क्योंकि लेफ्टिनेंट जनरल ने इन्हें बुलाया हुआ था, हो सकता लेफ्टिनेंट गवर्नर ने हो सकता हो इन्हें गिरफ्तार करवा सकते थे, कुछ भी गांधी जी के साथ हो सकता था। इसलिए यहाँ पर कहा गया कि ये जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए एक रणनीति भी बना लिए कि अगर वे वापस नहीं आते हैं तो क्या किया जाना, क्या किया जाना है। तो प्यारे ये हो गया। आगे बढ़ते हैं। Gandhi ji had four protracted interviews, ध्यान देना, Gandhi had, Gandhi ji had four protracted, protracted means होता है लंबी इंटरव्यूज मीन्स इंटरव्यू हुआ। गांधी जी का तीन चार बार लंबा इंटरव्यू हुआ with the lieutenant governor means lieutenant governor के साथ। मीन्स कुल मिलाकर के गांधी जी ने लेफ्टिनेंट गवर्नर से चार मुलाकातें की। यहाँ पर जो है इंटरव्यूज होना मीन्स मुलाकात होना मीन्स जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर के साथ चार मुलाकातें गांधी जी की हुई। हु एज अ रिजल्ट जिसके परिणाम स्वरूप अपॉइंट मीन्स नियुक्ति हुई, जिसके परिणाम स्वरूप नियुक्ति हुई एंड ऑफिशियल कमीशन, एक जो है सरकारी कमीशन का जो है जिसका नियुक्ति हो गई ऑफ इंक्वायरी मीन्स जांच पड़ताल करने के लिए, जिसमें एक सरकारी कमीशन की, सरकारी समिति की जांच पड़ताल के लिए एक नियुक्ति हो गई, अपॉइंटमेंट हो गई into into the Indigo share croppers situation means Indigo की जो शेयर क्रॉपर्स बटाईदारों की जो स्थिति थी उसकी स्थिति को जानने के लिए। मीन्स क्या हो जाएगा, पूरे का अर्थ हो जाएगा परिणाम स्वरूप उसने मीन्स लेफ्टिनेंट गवर्नर ने Indigo बटाईदारों की हालत का पता लगाने के लिए एक आधिकारिक आयोग गठित कर दिया। अब आगे देखते हैं, अब इस आयोग में कौन-कौन लोग हैं, आगे देखते हैं। दी कमीशन कंसिस्ट, कंसिस्टेड, इस आयोग में थे ऑफ लैंडलॉर्ड्स मीन्स जमींदार थे, गवर्नमेंट ऑफिशियल सरकारी जो है ऑफिशियल गवर्नमेंट के लोग थे, एंड गांधी जी और गांधी जी भी थे एज द सोल रिप्रेजेंटेटिव जो केवल एकमात्र प्रतिनिधि करने वाले थे ऑफ द पीजेंट्स मीन्स किसानों के, मीन्स किसानों के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में उसमें गांधी जी भी क्या थे, शामिल थे उस कमीशन में, उस आयोग में। आगे देखिए, गांधी जी रिमेन्ड इन चंपारण, गांधी जी चंपारण में बने रहे for an initial in uninterrupted period of seven months. अब ध्यान ध्यान देना, गांधी जी रिमेन बने रहे इन चंपारण, चमन, चंपारण में फॉर एन इनिशियल मीन्स शुरुआत से, अनइंटरप्टेड मीन्स निरंतर, period of seven months means सात महीने तक, मीन्स शुरुआत के सात महीने तक लगातार गांधी जी यहाँ पर क्या की रहे, टिके रहे। And then again for several shorter visits, और उसके बाद कई अन्य बार जो है छोटी-छोटी यात्रा पर वे यहाँ पर आते रहे। अब आगे देखते हैं, आगे देखते हैं दी विजिट मीन्स उनकी यात्रा, अंडरटेकन मीन्स जो की गई थी, कैजुअली मीन्स सामान्य रूप से, ऑन दी इंट्रीटी मीन्स विनती पर, of an unlettered peasant means एक अनपढ़ किसान के, मीन्स एक अनपढ़ किसान के जो उनकी विनती, एक अनपढ़ किसान के जो विनती पर जो है उनकी ये यात्रा हुई थी, में तब एकदम सामान्य रूप से जो यात्रा हुई थी, इन दी एक्सपेक्टेशन जिसकी उम्मीद की जा रही थी, that it would last a few days, कि यह जो है कुछ ही दिनों में यह उनकी यात्रा समाप्त हो जाएगी। ऑक्यूपाइड ले ली almost a year of Gandhi ji life, means यह जो है गांधी जी के जीवन का लगभग एक वर्ष ले ली। मीन्स प्यारे बच्चे, अब पूरे का अर्थ हो जाएगा कि यह एक अनपढ़ किसान की प्रार्थना पर की गई आकस्मिक यात्रा जिसकी कुछ ही दिन चलने की संभावना थी, ने गांधी जी के जीवन का लगभग एक साल ले लिया। मीन्स इस यात्रा ने गांधी जी के जीवन का लगभग एक साल ले लिया। मीन्स एक साल तक गांधी जी चंपारण में ही पड़े रहे। तो प्यारे बच्चे, ये हो गया आपका बारहवीं पैराग्राफ का सीधे हिंदी एक्सप्लेनेशन, आपको सारी चीजें अच्छे ढंग से कवर कर दिए। अब हम लोग जल्दी से चलते हैं प्यारे बच्चे, अब हम लोग जल्दी से चलते हैं आपका जो है तेरहवें पैराग्राफ की तरफ। देखते हैं आपका तेरहवां पैराग्राफ क्या है और आप लोग अपनी किताब से मिलाते चलिए। दी ऑफिशियल इंक्वायरी मीन्स आधिकारिक जो जांच थी, असेंबल्ड मीन्स इकट्ठा हुई, क्रशिंग माउंटेन मीन्स ढेर सारे, माउंटेन ऑफ एविडेंस मीन्स, अ, प्र-, अ, प्रमाण के रूप में, against the big planters means बड़े जमींदारों के अगेंस्ट मीन्स विरोध में, मीन्स आधिकारिक जांच ने बड़े जम-, अ, बड़े जमींदारों के विरुद्ध जो है ढेर सारे सबूत, ठोस सबूत को क्या कर लिए, इकट्ठा कर लिए। तो वही है दी ऑफिशियल इंक्वायरी मीन्स ये जो आधिकारिक जांच थी, असेंबल्ड मीन्स इकट्ठा कर ली, अ क्रशिंग माउंटेन मीन्स ढेर सारा, मीन्स ढेर सारा इकट्ठा कर ली, ऑफ एविडेंस मीन्स प्रमाण, against the big planters means इन बड़े जमींदारों के खिलाफ, मीन्स आधिकारिक जांच ने बड़े जमींदारों के खिलाफ ढेर सारे सबूत क्या कर लिए, इकट्ठा कर लिए। एंड व्हेन दे सा, और जब वे देखे, दिस दे एग्रीड की तब वे सहमत हो गए, और जब जमींदारों ने इसे देखा तो तब वे क्या हो गए, सहमत हो गए। To make refunds to the peasants, और तैयार हो गए, मीन्स सहमत इस बात के लिए भी हो गए कि वह पीजेंट्स को कुछ रिफंड वापस कर देंगे, मीन्स कुछ जो है वापस करेंगे, इस बात के लिए वे क्या हो गए, तैयार हो गए। But how much must we pay, लेकिन हमें चुकता कितना करना है, दे आस्क्ड गांधी, उन्होंने गांधी जी से पूछा, मीन्स उन्होंने जो वहाँ के, अ, जमींदारों के जो मुखिया था उसने पूछा गांधी जी से कि ठीक है हम लोग गलत तो थे, अब बताइए हमें कितना चुकता करना है। तो वही चीज़ है कि but how much must we pay, कि कितने हमें चुकता करने हैं, दे आस्क्ड गांधी, वे गांधी जी से पूछे। अब आगे देखिए, दे थॉट, उन्होंने सोचा, ही वुड डिमांड कि वह गांधी जी मांग करेंगे repayment in full of the money, पूरे व-, पैसे वापस करने की। मीन्स उन्होंने स-, सोचा कि गांधी जी पूरे पैसे वापस करने की मांग करेंगे, विच दे हैड इलीगली, जिसे वे गलत ढंग से, एंड डिसीटफुली, और धोखे से, एक्सटॉर्टेड मीन्स वसूली किए हुए हैं, from the share croppers means उन बटाईदारों से, जिसे वह जो है जबरन धोखे से उन बटाईदारों से वसूली किए हुए हैं। तो वही चीज है कि दे थॉट, उन लोगों ने सोचा, मीन्स जमींदारों ने सोचा कि ही वुड डिमांड मीन्स वह मांग करेंगे repayment in full of the money means पूरे पैसे की वह वापस करने की मांग करेंगे, विच दे हैड इलीगली, जिसे वे गैर कानूनी ढंग से, डिसीटफुली धोखे ढंग, धो, धोखे से एक्सटॉर्टेड मीन्स जबरन वसूली किए हुए हैं from the share croppers means बटाईदारों से। ये हो गया। आगे चलते हैं। He asked only 50 percent. आप देखो गांधी जी ने केवल कितना कहा, 50 परसेंट मीन्स 50 परसेंट। वही प्यारे ही आस्क्ड, उन्होंने कहा ओनली 50 परसेंट मीन्स केवल 50 परसेंट मीन्स गांधी जी ने कहा कि केवल 50 परसेंट आप वापस कर दीजिए। मतलब भैया ये जमींदार लोग सोच रहे थे कि गांधी जी कुल ही कहेंगे वापस करने के लिए, लेकिन गांधी जी ने कहा केवल आप 50 परसेंट वापस कर दीजिए। There he seemed there he seemed adamant means वहां पर ये जो है क्या प्रतीत हुए, अटल प्रतीत हुए। राइट्स रेवरेंड जो है, हाँ, रेवरेंड जे जेड हॉज, ऐसा कौन लिखते हैं, रेवरेंड जे जेड हॉज लिखते हैं कि गांधी जी वहां पर अपनी बात पर अटल प्रतीत होते हैं। अब ब्रिटिश और जे जेड हॉज कौन है, अब ब्रिटिश मिशनरी, एक ब्रिटिश मिशनरी है इन चंपारण, चंपारण में, who observe the entire episode, जो इस पूरी घटना को देखे हुए थे, एट क्लोज रेंज मीन्स बड़ी नजदीकी से जो इस पूरी घटना को देखे हुए थे, उन्होंने कमेंट किया कि इस पे गांधी जी बड़े अटल से प्रतीत होते हैं। आगे देखिए, थिंकिंग मीन्स सोचते हुए, प्रॉबली संभवतः, that he would not give way, कि वह नहीं मानेंगे, मीन्स संभवतः इस बात को सोचते हुए कि गांधी जी नहीं मानेंगे। The representative of the planters means जमींदारों के प्रतिनिधि जो है, जो होते हैं जमींदारों के प्रतिनिधि, ऑफर्ड मीन्स जो है वो ऑफर करते हैं to refund to the extent of 25% means 25% वापस करने का वो ऑफर देते हैं। मीन्स कहते हैं कि भैया हम 25% वापस कर देंगे। आप अच्छे जो है ये जो है ये इसलिए भी कहते हैं, मीन्स ये जो है यह सोचते हुए कहते हैं कि जो जमा जो है जमींदारों का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं कि जो है कि इस बात को गांधी जी नहीं मानेंगे। तो वही दिया हुआ है कि थिंकिंग में सोचते हुए, प्रॉबली मीन्स संभवतः, that he would not give way, कि वह मानेंगे नहीं। These representative of the planters, जो जमींदारों के प्रतिनिधि थे, ऑफर्ड उन्होंने ऑफर किया to refund to the extent of 25% means 25% वापस करने का ऑफर दिया। एंड टू हिज अमेजमेंट, और उनके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा, Mister Gandhi took him at his word, means Mister Gandhi ने उनके शब्दों का सम्मान रखा, अर्थात 25% पे राजी हो गए। दस ब्रेकिंग दी डेडलॉक, और इस इस प्रकार से गतिरोध को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। और गांधी जी ने इस प्रकार से गतिरोध को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। तो प्यारे बच्चे ये हो गया, इस प्रकार से इनका गतिरोध जो था वह समाप्त हो गया। हालांकि जो है पहले तो जो है जमींदारों ने सोचा था गांधी जी ने पूरा कहेंगे कि 100 परसेंट आप वापस करिए, लेकिन पहला उनका आश्चर्य हुआ कि गांधी जी ने केवल 50 परसेंट कहा कि 50 परसेंट आप वापस करिए। और उसके बाद दूसरा आश्चर्य हुआ कि जो जमींदारों का रिप्रेजेंटेटिव था वह केवल ऐसे ही कर दिया था कि नहीं 50 परसेंट हम वापस नहीं कर पाएंगे, केवल 25 परसेंट करेंगे। मतलब वह उम्मीद नहीं किया हुआ था कि गांधी जी इस पे मान जाएंगे, लेकिन आश्चर्य की बात है कि गांधी जी 25 परसेंट पे भी मान गए। अब क्यों माने, आगे आपको इसका उत्तर मिल जाएगा कि 25 परसेंट पे गांधी जी ने क्यों मान गए थे। अब भैया आगे चलते हैं चौदहवें पैराग्राफ पे, और आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो वीडियो को लाइक कर दो। लगभग दो घंटे की क्लास होने वाली है, आपके लिए लगातार मेहनत कर रहे हैं, तो इसलिए प्यारे आपकी जिम्मेदारी होती है कि इस वीडियो को सभी जगह शेयर कर दोगे और जो है शेयर के साथ साथ वीडियो को लाइक कर दोगे, ऐसा सभी बच्चों से जो है आग्रह है, ठीक है। आगे चलते हैं चौदहवें पैराग्राफ पे। दिस सेटलमेंट, यह समझौता, सेटलमेंट मीन्स होता है समझौता, दिस सेटलमेंट यह समझौता वाज एडॉप्टेड मीन्स स्वीकार कर लिया गया, यूनैनिमसली मीन्स होता है सर्वसम्मत रूप से, यह समझौता सर्वसम्मत रूप से स्वीकार कर लिया गया बाय द कमीशन मीन्स आयोग के द्वारा, यह समझौता आयोग के द्वारा सर्वसम्मत ढंग से क्या कर लिया गया, स्वीकार कर लिया गया। गांधी जी एक्सप्लेन्ड, गांधी जी व्याख्या करते हैं that the amount of the refund, इस वापसी की रकम वाज लेस इंपॉर्टेंट मीन्स कम महत्वपूर्ण है। मीन्स गांधी जी इस बात को एक्सप्लेन करते हैं कि वापसी की जो रकम है ये कम महत्वपूर्ण है देन दी फैक्ट की इस तथ्य की तुलना में कि that the landlords had been obliged, कि लैंडलॉर्ड्स जो है हैड बीन ऑब्लाइज्ड मीन्स मजबूर होना उन्हें पड़ा, surrender part of money means अपने पैसे का कुछ भाग देने के लिए उन्हें मजबूर होना पड़ा, एंड विथ इट और इसके साथ साथ पार्ट ऑफ their प्रेस्टीज, वे अपनी प्रतिष्ठा के भी कुछ भाग दिए हुए हैं। मीन्स पैसा तो वापस किए ही, इसके साथ साथ जमींदारों ने क्या हो गए हैं, अपनी प्रतिष्ठा का भी कुछ हिस्सा देने के लिए मजबूर हो गए। ये बात जो है गांधी जी ने लोगों को समझाया। तो वही पूरे का अर्थ क्या हो जाएगा, गांधी जी ने लोगों को समझाया कि वापसी की रकम इस तथ्य की अपेक्षा कम महत्वपूर्ण थी कि जितनी की जमींदार लोग धन का कुछ हिस्सा देने के मजबूर हो गए और इसके साथ साथ ही अपनी प्रतिष्ठा का भी हिस्सा देने को, कुछ हिस्सा देने को मजबूर हो गए। आगे चलते हैं प्यारे, आगे देखते हैं आपका आगे क्या है। दियर फोर, दियर फोर मीन्स इसके बाद, इसलिए as far as the peasants were concerned, जहां तक किसानों की चिंता की बात है, किसानों से संबंधित बात है, दी प्लांटर्स हैव बिहेव्ड मीन्स अभी तक जो है जो प्लांटर्स जो जमींदार होते थे, हैव बिहेव्ड मीन्स व्यवहार करते थे, as lords means as lords above the law means अपने ऊपर जो है भगवान के नियमों के ऊपर उस तरह से क्या करते थे, व्यवहार करते थे। मीन्स हो जाएगा प्यारे इसलिए जो है जहां तक किसानों का सवाल था, जमींदारों ने उनके साथ ऐसे बड़े आदमियों जैसा व्यवहार किया कि मानो वह कानून से ऊपर हों। आगे देखिए, नाउ मीन्स अब, दी पीजेंट सा मीन्स किसानों ने देख लिया था, दैट ही हैड राइट की उनके पास अधिकार है, एंड डिफेंडर्स और अधिकार की रक्षा करने वाले लोग भी हैं, और उनके पास डिफेंडर्स भी है, मीन्स अधिकार की रक्षा करने वाले भी हैं। ही लर्न करेज, इस प्रकार से किसानों ने उसके बाद से साहस करना सीख लिया था। तो यह ही लर्न उन्होंने सीख लिया था, करेज मीन्स साहस करना, इसके बाद किसानों ने साहस करना सीख लिया हुआ था। तो प्यारे ये हो गया आपका चौदहवें पैराग्राफ का सीधे सटीक। अच्छा अभी थोड़ा सा बचा हुआ है। इवेंट्स मीन्स ये जो घटनाएं थी, इवेंट्स मीन्स होता है घटना, इवेंट्स मीन्स ये घटनाएं, जस्टिफाइड, जस्टिफाइड मीन्स होता है सही सिद्ध करना, गांधी जी पोजीशन, गांधी जी की स्थिति को, मीन्स घटनाओं ने गांधी जी की स्थिति को क्या किया, सही साबित कर दिया। With in a few years, कुछ ही वर्षों के अंदर, दी ब्रिटिश प्लांटर्स, जो ब्रिटिश अंग्रेज जमींदार थे, एबंडन्ड मीन्स छोड़ दिए, देयर स्टेट्स मीन्स अपनी जोत को, अपनी संपत्ति को, अपनी जागीरी के संपत्ति को क्या कर दिए, छोड़ दिए। विच रिवर्टेड, जो प्रदान कर दी गई, वापस कर दी गई, टू दी जो है पीजेंट्स मीन्स किसानों को। मीन्स जब ये अपनी जमींदारी को छोड़ दिए तो उसके बाद किसानों को जमीन क्या कर दी गई, वापस कर दी गई। Indigo शेयर क्रॉपिंग डिसअपियर्ड, और इसके बाद जो ये बटाईदारी की जो शेयर क्रॉपिंग थी, मीन्स शेयर क्रॉपिंग मीन्स जो नील की खेती की जो बटाईदारी थी, डिसअपियर्ड, यह पूरी तरह से क्या हो गई, गायब हो गई। डिसअपियर्ड मीन्स होता है गायब हो जाना, वही चीज है Indigo शेयर क्रॉपिंग मीन्स जो है इस नील के खेती की बटाईदारी डिसअपियर्ड मीन्स पूरी तरह से क्या हो गई, गायब हो गई। तो भैया ये हो गया चौदहवें पैराग्राफ का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया। अब हम लोग चलेंगे पंद्रहवें जो है पंद्रहवें पैराग्राफ की तरफ। अब आपके पास ज्यादा नहीं बचा हुआ है, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, केवल चार पैराग्राफ बचा हुआ है जो आपका मैक्सिमम आधे घंटे में आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग पंद्रहवें पैराग्राफ की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आपका पंद्रहवां पैराग्राफ है क्या। अब यहाँ पर देखिए <coughs> यहाँ पर है गांधी जी नेवर, गांधी जी कभी नहीं, कंटेंटेड में संतुष्ट होना, himself with large political और इकोनॉमिक सोल्यूशन, मीन्स कभी भी गांधी जी बड़े राजनीतिक और आर्थिक समाधानों से कभी संतुष्ट नहीं होते थे। वही है Gandhi ji never contented, contented means होता है संतुष्ट होना, हिमसेल्फ मीन्स स्वयं से, विथ लार्ज मीन्स बड़े, पॉलिटिकल मीन्स राजनीतिक और इकोनॉमिक सोल्यूशन मीन्स और आर्थिक जो है सोल्यूशन से, मीन्स गांधी जी बड़े राजनीतिक तथा आर्थिक समाधानों से कभी भी संतुष्ट नहीं होते थे। ही सा उन्होंने देखा कल्चरल कल्चरल, कल्चरल मीन्स होता है सांस्कृतिक, एंड सोशल मीन्स सामाजिक, बैकवर्डनेस मीन्स पिछड़ापन। उन्होंने सांस्कृतिक और सामाजिक पिछड़ापन देखा इन चंपारण विलेजेस, चंपारण के गांव में। उन्होंने चंपारण के गांव में सांस्कृतिक और जो है सांस्कृतिक और सामाजिक पिछड़ापन देखा। एंड वांटेड, और चाहते थे, टू do something means कुछ करना चाहते थे, अबाउट it immediately, इसके बारे में, इमीडिएटली मीन्स तुरंत, और इसके बारे में वह तुरंत कुछ करना चाहते थे। ही अपील, उन्होंने अपील किया फॉर टीचर्स मीन्स शिक्षकों से, उन्होंने शिक्षकों से क्या किया, अपील किया। ठीक है, अब आगे देखिए, महादेव देसाई एंड नरहर पारिख, महादेव देसाई और नरहर पारिख टू यंग मैन, दो नौजवान व्यक्ति, who had just join Gandhi as disciples, जो गांधी जी को अब जो गांधी जी के शिष्य के रूप में उन्हें जल्दी ही गांधी जी को ज्वाइन किए थे, मीन्स उनके साथ जुड़े थे। एंड their wives, और उनकी पत्नियां, वॉलंटियर्ड मीन्स स्वेच्छा से सेवा की, फॉर the work means इस काम की, मीन्स इस काम में उनकी स्वेच्छा से सेवा की। सेवा करने का मतलब जो है ये जो है टीचर के रूप में ये अपॉइंट हो गए, जो अभी अभी जो है, अ, नरहर पारिख और महादेव देसाई ने जो गांधी जी को ज्वाइन किए हुए थे। आप यहाँ पूरे का अर्थ इसका देख लो कि दो युवक महादेव देसाई और नरहर पारिख जो अभी अभी गांधी जी के शिष्य बने थे तथा उनकी पत्नियों ने काम के लिए स्वयं को प्रस्तुत किया, और किस काम के लिए, ये टीचिंग के लिए मीन्स पढ़ाने के लिए बच्चों को। आगे चलते हैं प्यारे, आगे है, आगे देखते हैं। हाँ, आगे है आपका सेवरल मोर, सेवरल मीन्स कई अन्य सारे, मोर मीन्स अधिक, कई अन्य सारे अधिक, केम फ्रॉम बॉम्बे, बॉम्बे से आए, पूना, पूना से आए, and other distant part of the land, और जो है इस भूमि के अन्य जगहों से जो है काफी लोग आए, मीन्स जो है मुंबई, पूना तथा अन्य दूरवर्ती भागों से कई लोग आए। आगे है देवदास, देवदास कौन है? गांधी जी का बेटा, गांधी जी के बेटे का नाम देवदास है। Devdas Gandhi ji youngest son, Devdas Gandhi ji का यंगेस्ट मीन्स सबसे छोटा पुत्र, केम, अराइव्ड मीन्स आया, फ्रॉम आश्रम मीन्स आश्रम से। देवदास गांधी जी का सबसे छोटा पुत्र आश्रम से आया। And so did Mrs Gandhi, और इसी तरह से मिसेस गांधी भी आई। अब मिसेस गांधी भी आई मतलब कस्तूरबा बाई भी इसी तरह से आई। मीन्स जो है गांधी जी पहले अपने बेटवा को बुलाए, फिर अपनी मेहरारू, मेहरारू को भी बुलाए, मतलब गांधी जी अपने बेटवा और मेहरारू से दूर नहीं रह पा रहे थे। अरे भैया ऐसा नहीं है, वो सेवा करने के लिए बुलाए हुए थे, और अपनी नहीं सेवा करने के लिए, अरे वहां के लोगों की सेवा करने के लिए बुलाए हुए थे। ठीक है, आप लोग कुछ ही समझ लेते हैं कि मतलब मेहरारू का नाम आया तुरंत समझ जाते हैं कि अपनी सेवा करने के लिए मेहरारू को बुलाए थे। भैया ऐसा कुछ हो नहीं है। आगे देखिए, प्राइमरी स्कूल, प्राइमरी के स्कूल वर ओपन मीन्स खुल गए, इन सिक्स विलेजेस मीन्स छह गांव में, छह गांव में प्राइमरी के स्कूल खोले गए। Kasturba Bai taught them ashram रूल्स, कस्तूरबा ने उन्हें आश्रम के नियमों को सिखाया। ऑन पर्सनल क्लीननेस मीन्स वैयक्तिक स्वच्छता सिखाया। And community, uh, community, uh, community sanitation और सामुदायिक सफाई के बारे में उन्होंने उन्हें क्या किया, सिखाया। मीन्स कस्तूरबा बाई ने सिखाया। मीन्स कस्तूरबा ने वैयक्तिक स्वच्छता तथा सामुदायिक स्वच्छता पर आश्रम के नियम क्या की, उन्हें सिखाई। तो प्यारे ये हो गया आपका पंद्रहवां पैराग्राफ भी कंप्लीट हो गया। तो भैया पंद्रहवां पैराग्राफ एकदम छोटा सा था। अब हम लोग चलेंगे सोलहवें पैराग्राफ पे प्याचे, देखते हैं आपका सोलहवां पैराग्राफ क्या है। बस तीन पैराग्राफ और बचा हुआ है और तीन पैराग्राफ ज्यादा समय नहीं लगेगा। तो टारगेट आपको याद रखना है। टारगेट कितना है, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स का टारगेट है। इस टारगेट को आपको भूलना नहीं है। पूरे सेशन आपको याद दिलाते रहेंगे क्योंकि आपको इस टारगेट को अचीव करना है। और प्यारे कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। डूबकर मेहनत करो अपनी आज पर, कल जब उभरोगे सबसे अलग ही निखरोगे। तो इसलिए प्यारे आज पर आपको पूरी जोश जज्बे के साथ मेहनत करना है, तनिको लापरवाही नहीं करना है, क्योंकि जब आप उभरोगे ना तो सबसे अलग ही निखरोगे, मतलब सबसे खूबसूरत लगेगे लगोगे। तो इसलिए आपकी मेहनत में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। आगे चलते हैं प्यारे बच्चों, सोलहवें पैराग्राफ पे चलते हैं, देखते हैं सोलहवां पैराग्राफ क्या है आपका। हेल्थ कंडीशंस, हेल्थ मीन्स होता है स्वास्थ्य की, कंडीशन मीन्स दशा, स्वास्थ्य की दशा वर मिजरेबल मीन्स बड़ी दयनीय थी, मीन्स स्वास्थ्य की दशा बहुत दयनीय थी। God Gandhi got a doctor, Gandhi ji ने एक डॉक्टर की व्यवस्था किया। To volunteer his service means स्वेच्छा से सेवा करने के लिए, वॉलंटियर मीन्स होता है स्वेच्छा से, सर्विस मीन्स सेवा करने के लिए, स्वेच्छा से सेवा करने के लिए फॉर सिक्स मंथ मीन्स छह महीने के लिए, छह महीने के लिए गांधी जी ने एक डॉक्टर की व्यवस्था की स्वेच्छा से सेवा करने के लिए, अर्थात उसका उसको कोनो चार्ज हुआ जब पैसा वैसा नहीं मिलने वाला था। थ्री मेडिसिन मीन्स तीन दवा वर अवेलेबल मीन्स वहां पर उपस्थित की गई, प्रेजेंट की गई, मतलब वहां पर लाई गई केवल तीन दवा। तो थ्री मेडिसिन वर अवेलेबल, तीन दवा वहां पर थी जो है। पहला कैसर आयल, पहली दवा में पहला कौन था, castor oil. Castor oil means होता है अरंडी का तेल, अरंडी का तेल है भैया, और कुछ नहीं समझना, कुछ हमारे बालक लोग के दिमाग में खुरापात सोचने लगा होगा, तो भैया ऐसा कुछ नहीं है। कैसर आयल मीन्स हो जाएगा अरंडी का तेल। कुनैन, कुनैन आपका हो जाएगा Q U I N I N E, quinine हो जाएगा। And sulphur ointment, sulphur ointment means हो जाएगा गंधक का मलहम। ये तीन दवा वहां पर व्यवस्था की गई। आगे चलते हैं। Any body with skin eruption means कोई भी व्यक्ति, हाँ अच्छा ना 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 यही है एनी बॉडी, अच्छा यहाँ पर है एनी बॉडी मीन्स कोई भी व्यक्ति हु सोड जो दिखाता था अ कोटेड टंग मीन्स जिसकी जीभ पर जो है काफी मैल जमा हुआ होता था, वाज गिवन उसे दिया जाता था a dose of castor oil means एक डोज अरंडी का तेल उसे दिया जाता था। मीन्स जिस व्यक्ति के जीभ पर काफ़ी जो है, काफ़ी गंदगी जो है जमी हुई होती थी, उसे अरंडी का तेल दिया जाता था। एनीबॉडी मीन्स कोई भी व्यक्ति विथ मलेरिया फीवर, जिससे मलेरिया का बुखार हो गया हो, रिसीव दिया जाता था। कुनैन प्लस कुनैन के साथ कैसर आयल मीन्स अरंडी का तेल दिया जाता था। मीन्स उसे कुनैन के साथ अरंडी का तेल दिया जाता था। एनीबॉडी मीन्स किसी भी व्यक्ति भी व्यक्ति को विथ स्किन इरप्शन, जिससे जो है चमड़े पे क्या हो जाता था, इरप्शन मीन्स फोड़े फुंसी हो जाती थी। मीन्स किसी भी व्यक्ति के जिसके चमड़े पे फोड़े फुंसी हो जाती थी, रिसीव्ड उसे दिया जाता था। ऑर्नमेंट मीन्स गंधक के मलहम दिए जाते थे, प्लस उसके साथ साथ कैसर आयर मिल का कैसर आयल, कैसर आयर मीन्स आयल मीन्स हो जाएगा आपका जो है अरंडी का तेल, उसे जो है गंधक के मलहम के साथ कैसर का आयल मीन्स अरंडी का तेल दिया जाता था। मीन्स ई कैसर का आयल जो है अरंडी का तेल कुले में दिया जाता था। कुल मिलाकर के मोटा मोटी यही आप कर सकते हो। अब आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, आगे देखते हैं हम लोग आगे क्या है। गांधी जी नोटिस्ड, गांधी जी ने ध्यान दिया the filthy state, filthy means हो जाएगा गंदा, state of women's clothes means जो है स्त्रियों के गंदे कपड़ों पर। मीन्स गांधी जी ने महिलाओं के कपड़ों की गंदी हालत देखी, तो वही है गांधी जी नोटिस्ड, गांधी जी ने ध्यान दिया। अब बालक लोग कहेंगे गांधी जी जो है औरत मेहरारू के जो है कपड़ा भी ध्यान देते हैं। अरे भैया ऐसा कुछ नहीं है, गांधी जी ऐसा नहीं थे कि मेहरारू के कपड़ा भी ध्यान देते हैं। अरे सही सेंस में उन्होंने ध्यान दिया था कि गांधी जी नोटिस्ड, गांधी जी ने ध्यान दिया, दी फिल्दी मीन्स गंदे, स्टेट ऑफ वुमेन्स क्लोथ, महिलाओं के गंदे कपड़े पर उन्होंने ध्यान दिया, अर्थात जो महिलाएं गंदा कपड़ा पहनी रहती थी उस पर गांधी जी ने ध्यान दिया। ही आज कस्तूरबा बाई, उन्होंने कस्तूरबा बाई से कहा, टू टॉक मीन्स बात करने के लिए, टू देम मीन्स उनसे, उन्होंने कस्तूरबा बाई से मीन्स अपनी पत्नी को उनसे बात करने के लिए कहा, अबाउट इट मीन्स इसके बारे में, इसके बारे में उन्होंने अपनी पत्नी जो है कस्तूरबा बाई से बात करने के लिए इन महिलाओं से कहा। अब भैया गांधी जी जो है जाकर के इन महिलाओं से तो बात नहीं कर सकते थे कि जो है कि काहे कि तू गंदा गंदा पहनत हो। ऐसा अगर सोचो गांधी जी का जाकर के, कि मेहरारू लोग से कहते कि काहे इतना गंदा गंदा पहनत हो, तो ऐसा बढ़िया बढ़िया पहने चाहे, तो सोचा तब का कहतीन, कुल मेहररुआ जो है चपलियाए देती, इन्होंने पीट देती गांधी जी को। इसलिए जो है गांधी जी भी समझदार थे, इसलिए अपनी पत्नी कस्तूरबा बाई को उन्होंने भेजा। ठीक है। वन वुमेन, एक स्त्री, टुक गांधी कस्तूरबा, कस्तूरबा बाई को ले गई, इनटू हर हट मीन्स अपनी झोपड़ी में, अपने मकान में, मीन्स एक स्त्री ने अपनी झोपड़ी में उस उन कस्तूरबा बाई को लेके गई।
एंड सेड और कही, लुक दियर मीन्स यहाँ पर देखिए, देयर इज नो बॉक्स, यहाँ पर कोई बॉक्स नहीं है, आर कपबोर्ड मीन्स अलमारी, मीन्स यहाँ पर कोई बॉक्स और अलमारी नहीं है। हियर फॉर क्लॉथ्स मीन्स कपड़ों, कपड़ों को रखने के लिए, कपड़ों को रखने के लिए यहाँ पर कोई बॉक्स या अलमारी नहीं है। दी साड़ी, दी sari I am wearing, जिस साड़ी को मैं पहनी हुई हूँ, is the only one I have, means केवल यही एकमात्र साड़ी है जो मेरे पास है। तो वही है the sari I am wearing, जिस साड़ी को मैं पहनी हूँ, इज द ओनली वन, यही केवल एकमात्र, आई हैव मीन्स मेरे पास है, यही साड़ी केवल एकमात्र मेरे पास है। आप समझ सकते हो प्यारे बच्चे कितनी स्थिति पहले की खराब रही होगी कि एक ही साड़ी उनके पास थी। मतलब सोचो उसी साड़ी को नहाने के पहले पहनना, नहाने के बाद में पहनना, सोचो नहाते समय क्या पहनती होंगे, किस तरह से उनकी स्थिति रही होगी। तो एक गरीबी की आलम उस समय था, तो समझ सकते हो आप लोग। आगे चलते हैं प्यारे बच्चे, आगे है during his long stay in Champaran, Champaran में इस लंबे स्टे मीन्स रुकने के दौरान, ड्यूरिंग मीन्स होता है के दौरान, हिज लॉन्ग मीन्स लंबे, स्टे मीन्स रुकना, इन चंपारण मीन्स चंपारण में, चंपारण में अपने इस लंबे ठहराव के दौरान गांधी केप्ट, गांधी जी ने रखी, अ लॉन्ग डिस्टेंस मीन्स लंबी दूरी से, वॉच मीन्स नजर रखी, ऑन दी आश्रम मीन्स आश्रम में, गांधी जी ने आश्रम में दूर से ही क्या रखा, नजर बनाए रखा। मतलब ये नहीं है कि जो है गांधी जी अपना आश्रम अहमदाबाद वाला छोड़ करके चले आए तो कुल एकदम भूल गए, ऐसा बिल्कुल नहीं था, वह दूर से ही नजर को बनाए हुए थे। ही सेंट रेगुलर इंस्ट्रक्शन, वह जो है लगातार, रेगुलर मीन्स नियमित रूप से, इंस्ट्रक्शन मीन्स होता है दिशा निर्देश, वह नियमित रूप से दिशा निर्देश भेजा करते थे बाई मेल मीन्स मेल के द्वारा। एंड आस्क्ड और कहते थे, पूछते थे, फॉर फाइनेंशियल अकाउंट्स मीन्स धन का लेखा जोखा के बारे में भी वह पूछा करते थे। वंस ही रोट, एक बार वह लिखते हैं, टू दी रेसिडेंट्स, वहां के निवासियों को, रेसिडेंट्स मीन्स होता है निवासी, वहां के निवासियों को लिखते हैं कि that it was time to fill, कि अब समय आ गया है, in the old latrine trench, जो पुरानी जो है लेटरिन का खाई है, लेटरिन के गड्ढे हैं, एंड डिग न्यू वंस, उसके स्थान पर नए गड्ढे को खोद लिया जाए, अदरवाइज अन्यथा दी ओल्ड वंस पुराने गड्ढों से would begin to smell bad means पुराने गड्ढों से महक आनी मीन्स बुरी महक आनी शुरू हो जाएगी। मीन्स इसका पूरे का अर्थ हो जाएगा कि जो है कि एक बार अपने आश्रम के निवासियों को गांधी जी ने लिखा कि समय आ गया है कि शौचालयों के पुराने गड्ढे क्या कर दिए जाएं, भर दिए जाएं तथा उसके स्थान पे नए गड्ढे खोद दिए जाएं, अन्यथा क्या होने लगेगा, गड्ढों से बदबू आना शुरू हो जाएगा।
स्मेल बैड मीन्स बदबू आना शुरू हो जाएगा। वही प्यार बच्चे इसका अर्थ हो गया। ये आपका हो गया सोलहवां पैराग्राफ कंप्लीट। अब हम लोग सत्रहवें पैराग्राफ पे चलेंगे, देखते हैं आपका सत्रहवां पैराग्राफ क्या है। बस अब दो पैराग्राफ बचा हुआ है, कुल मिलाकर के 20 मिनट में आपकी क्लास कंप्लीट हो जाएगी, इसलिए अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। और थोड़ा सा भैया पानी पी लेते हैं, दो घंटा से चिल्ला रहे हैं, थोड़ा सा पानी पी लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग ये दो पैराग्राफ जो बचा हुआ है दोनों पैराग्राफ को कवर करते हैं। अब आगे प्यारे बच्चे यहाँ पर देखिए सत्रहवें पैराग्राफ पे, सत्रहवां पैराग्राफ आपका क्या है, और सत्रहवें पैराग्राफ पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और सभी बच्चा लोग तक वीडियो को शेयर कर देंगे, इस बात को दिमाग में बनाए रखेंगे। अब भैया यहाँ पर देखिए दी चंपारण एपिसोड, चंपारण की घटना, एपिसोड मीन्स होता है घटना, चंपारण की घटना वाज अ टर्निंग पॉइंट, एक अहम मोड़ थी इन गांधी जीज लाइफ, गांधी जी के जीवन में। चंपारण की घटना गांधी जी के जीवन में एक अहम मोड़ थी। What I did, जो कुछ भी हमने किया, ही एक्सप्लेन्ड, वह बताते हैं, was a very ordinary thing, वह बहुत साधारण चीज थी। मीन्स गांधी जी बताते हैं कि जो कुछ भी हमने किया वह बहुत साधारण चीज थी। I declared, मैंने घोषणा किया, दैट दी ब्रिटिश की अंग्रेज लोग कुड नॉट ऑर्डर मी, मुझे आदेश नहीं दे सकते हैं, about in my own country, मेरे स्वयं के देश में। उन्होंने इस बात का घोषणा किया था कि अंग्रेज लोग मेरे स्वयं के देश में मुझे आदेश नहीं दे सकते हैं। अब भैया ये तो वही बात हुई कि अगर आपके घर में कोनो आ गए हैं रहने के लिए और उसके बाद आपके ऊपर अगर वो हुकूमत चढ़ा, चढ़, चलाने लगे तो समझ जाओ तो फिर मैटर गड़बड़ होने वाला है ना। जैसे आपके घर में जो है आप पति पत्नी रह रहे हो, पति पत्नी रह रहे हो और उसी बीच में कोनो थर्ड पर्सन आ गया तो पहले तो एक डिस्टर्बेंस हो गया, पति पत्नी के बीच में आकर के थर्ड आदमी आकर के परेशान करा तो एक डिस्टर्बेंस हुआ, और डिस्टर्बेंस के साथ साथ अगर हुकूमत भी चलाने लगा तो बताओ कितना दिक्कत होगी। तो वही गांधी जी ने घोषणा किया था कि कोई व्यक्ति हमारे स्वयं के देश में हमें आदेश नहीं दे सकता है। बहुत ही बढ़िया काम किए थे गांधी जी, इसीलिए आज नोट पे छपे रहते हैं। ठीक है, अपने कर्मों से लोग छपते हैं, ऐसे ही नहीं कोई छप जाता है। ठीक है भैया आगे चले ना। But Champaran did not begin as act of defiance. अब ध्यान देना, बट चंपारण, लेकिन चंपारण की ये घटना did not begin mean शुरुआत नहीं हुई थी, as an act of defiance, अवज्ञा के रूप में, मीन्स लेकिन चंपारण की घटना अवज्ञा के कृत्य के रूप में शुरू नहीं हुई थी।
It grew, यह हुई थी आउट ऑफ एन अटेम्प्ट, एक प्रयास के रूप में, टू एलिवेट मीन्स कम करने में, the distress of large numbers means अत्यधिक लोगों को, कष्टों को, आप पुअर पीजेंट्स मीन्स गरीब किसानों के, मीन्स जो है यह बड़ी संख्या में निर्धन किसानों के कष्ट दूर करने के एक प्रयास के रूप में यह घटना शुरू हुई थी। This was the typical Gandhi pattern, यही जो है गांधी का एकदम टिपिकल मीन्स विचित्र गांधी का यही पैटर्न था, मीन्स कोई समस्या का सोल्यूशन करने का यही उनका पैटर्न था। His politics वर इंटरवीन्ड, उनकी जो राजनीति थी वह इंटरवीन्ड थी मीन्स गुथी हुई थी विद द प्रैक्टिकल मीन्स व्यवहारिक ज्ञान पे, उनकी राजनीति व्यवहारिक ज्ञान पे टिकी हुई थी। Day to day problems of the millions, लाखों लोगों की दिन के प्रत्येक दिन की समस्याओं पर टिकी हुई थी। His was, his, he was not, his was not a loyalty to abstractions, उनकी वफादारी नहीं होती थी। लॉयल्टी मीन्स होता है वफादारी, इन एब्स्ट्रैक्शंस मीन्स काल्पनिक चीजों में, गांधी जी की वफादारी काल्पनिक चीजों में नहीं होती थी। इट वाज लॉयल्टी, या उनकी वफादारी होती थी टू लिविंग मीन्स जीवितों के प्रति, ह्यूमन बीइंग्स जीवित मानवों के प्रति गांधी जी की वफादारी होती थी। ये हो गया। इन एवरीथिंग प्रत्येक तरह से गांधी जी डिड, गांधी जी ने जो कुछ किया, मोर ओवर मीन्स इसके अतिरिक्त, ही ट्राइड टू मोल्ड, वह ढालने का प्रयास किए, अ न्यू फ्री इंडियन, एक स्वतंत्र भारत, भारत को, who could stand on his own feet, जो अपने पैरों पर, स्वयं के पैरों पे खड़ा हो सके, and thus make India free, और इस प्रकार से उन्होंने भारत को क्या किया, स्वतंत्र किया। मीन्स क्या हो जाएगा कि इसके अलावा गांधी जी ने कुछ करते उसमें एक नया स्वतंत्र भारतीय ढालना चाहते थे जो अपने पैरों पर खड़ा हो सके, और इस तरह से भारत को उन्होंने क्या कराया हुआ था, स्वतंत्र कराया हुआ था। तो प्यारे ये हो गया आपका। एक बार फिर से इसका अर्थ देख लेना कि इन एवरीथिंग प्रत्येक तरह से गांधी जी डिड, गांधी जी ने जो किया, मोर, मोर ओवर मीन्स इसके अतिरिक्त, ही ट्राइड टू मोल्ड, वह मोड़ने की कोशिश की, a new free Indian means एक नए भारत को एक नए आकार देने की उन्होंने कोशिश किया, who could stand on his own feet, जो अपने स्वयं के पैरों पे खड़ा हो सके, and thus make India free, free, और इस तरह से उन्होंने भारत को क्या किया, स्वतंत्र आजाद कराया। तो भैया ये हो गया आपका सत्रहवां पैराग्राफ कंप्लीट हो गया। अब हम लोग अठारहवें और अंतिम पैराग्राफ की तरफ बढ़ते हैं। बोलो चले बच्चा लोग, तो चले ना अंतिम पैराग्राफ की तरफ। ये क्लास यार ढाई घंटे के अंदर वही में कवर हो जा रही है, तो जल्दी से प्यार से चलते हैं। और आप लोग एकदम दनादन मेहनत करते रहना, कोनो लापरवाही होई तो घरवा तक आकर के पीटेंगे, समझ जाना, चाहे बच्चा लोग हो चाहे बच्ची लोग हो, कौनों को जो है छोड़ेंगे नहीं, तो इसलिए कौनो लापरवाही नहीं होना चाहिए। और जितने हमारे पेड क्लास के बच्चे हैं तो भैया आप तो बच के रहना, आपका नंबर है हमारे पास, किसी भी दिन कॉल करके आपसे कुछ भी पूछ सकते हैं, आप इस बात के लिए हमेशा तैयार रहना। अब आगे चलते हैं प्यारे अठारहवें और अंतिम पैराग्राफ की तरफ, और जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना। लाइक में तो कंजूसी की है ना तो समझ जाना कि हम पढ़ाने में कंजूसी कर देंगे, इसलिए लाइक में कोनो कंजूसी नहीं होनी चाहिए। आगे देखिए, Early in the Champaran action means Champaran घटना के शुरू में ही Charles Freer Andrews, Charles Freer Andrews the English pacifist, जो एक अंग्रेज शांति दूत था, who had become a devoted follower, जो एक समर्पित अनुयायी बन गया था आप महात्मा मीन्स महात्मा गांधी का, जो महात्मा गांधी का एक समर्पित अनुयायी बन गया था। केम टू बीड, आया आज्ञा लेने के लिए, बीड मीन्स होता है आज्ञा लेने के लिए, गांधी मीन्स गांधी जी से, फेयरवेल मीन्स जाने के लिए, गांधी जी से जाने के लिए आज्ञा लेने के लिए वह आया। Before going on to, uh, tour of duty to his Fiji island, means Fiji द्वीप पर अपनी सेवा देने के लिए, जब देने के लिए जा रहा था तो वह जो है गांधी जी से आज्ञा लेने के लिए आ गया। तो मैं इस पूरे का अर्थ देख लेना, चंपारण घटना के शुरू में ही एक अंग्रेज शांति दूत चार्ल्स फ्रियर एंड्रूज, जो महात्मा गांधी के समर्पित अनुयायी बन चुके थे, फिजी टापू पर, फिजी द्वीप पर अपनी सरकारी सेवा पर जाने से पूर्व, अ, विदाई लेने के लिए गांधी जी के पास आते हैं। आगे देखिए, गांधी जी लायर फ्रेंड्स, गांधी जी के वकील दोस्त, थॉट में सोचे, it would be good idea, कि यह एक अच्छा विचार होगा, फॉर एंड्रूज की Andrews to stay in Champaran, means Champaran में ही रुक जाए, and help him, help them, और उनकी मदद करें। मीन्स जो है गांधी जी के वकील दोस्तों ने सोचा कि यह एक अच्छा विचार है कि एंड्रूज यहीं चंपारण में रुक जाएं और जो है वह उनकी मदद करें। आप ध्यान देना, एंड्रूज वाज विलिंग, एंड्रूज भी इच्छुक थे, विलिंग मीन्स होता है इच्छुक होना, एंड्रूज वाज विलिंग, एंड्रूज भी इच्छुक थे, इफ गांधी एग्रीड, यदि गांधी जी क्या हो जाते, सहमत हो जाते, तो यदि गांधी जी सहमत हो जाते तो एंड्रूज भी क्या थे, इच्छुक थे। आगे देखिए, but Gandhi ji was vehemently opposed, लेकिन गांधी जी ने वेहिमेंटली में होता है जोरदार ढंग से, अपोज्ड मीन्स इसका विरोध किया, लेकिन गांधी जी ने इसका जोरदार ढंग से क्या किया, विरोध किया। He said, उन्होंने कहा, यू थिंक, आप सोचते हैं, that in this unequal fight, इस गैर बराबरी की लड़ाई में, इट वुड बी हेल्पफुल, क्या यह लाभदायक होगा, if we have an Englishman on our side, यह एक अंग्रेज व्यक्ति हमारे तरफ होगा तो क्या यह हमारे लिए लाभदायक होगा। दिस शोज, यह दिखाता है, the weakness of your heart, यह आपके हृदय की कमजोरी को दिखाता है। मीन्स अगर आप जिसके खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं उसी को, उसी में से एक व्यक्ति को अपने तरफ मिला करके लड़ाई लड़ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है यह आपके हृदय की कमजोरी को दिखाता है। ये बात गांधी जी ने कहते हैं जो है अपने वकील दोस्तों से।
The the cause is just means यह जो हम लोग काम कर रहे हैं जस्ट मीन्स सही है। And you must rely on, और आपको विश्वास करना पड़ेगा। रिलाई ऑन मीन्स होता है भरोसा करना, विश्वास करना, और आपको विश्वास करना पड़ेगा your self means स्वयं पे, to win the battle means इस युद्ध को जीतने के लिए, और इस युद्ध को जीतने के लिए आपको अपने आप पर स्वयं पर विश्वास करना होगा। You should not seek a prop, आपको एक बैसाखी की खोजने की आवश्यकता नहीं होगी। You should not seek, आपको खोजने की आवश्यकता नहीं होगी, अ, नहीं है। To a prop, prop means होता है बैसाखी या सहारा, ठीक है। In mister Andrews, mister Andrews के रूप में आपको बैसाखी का सहारा खोजने की आवश्यकता नहीं है। Because he happens to be an Englishman, क्योंकि जो है वह एंड्रूज संयोगवश एक अंग्रेज हैं, तो इसलिए एंड्रूज के रूप में आपको एक बैसाखी खोजने की आवश्यकता नहीं है। ये प्यारे हो गया। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं टू बी एन इंग्लिशमैन, आगे हो गया। He had read our minds correctly, he had read वह पढ़ लिए थे, our minds means हमारे दिमाग को, करेक्टली मीन्स एकदम सही सही, मीन्स वह हमारे दिमाग को एकदम सही सही पढ़ लिए थे। राजेंद्र प्रसाद कमेंट्स, राजेंद्र प्रसाद इस बात को कमेंट करते हैं कि उन्होंने हमारे दिमाग को सही सही क्या कर लिया था, पढ़ लिया था। तो वही चीज है, राजेंद्र प्रसाद कमेंट्स, राजेंद्र प्रसाद कमेंट करते हैं कि ही हैड रीड, उन्होंने पढ़ लिया था, our minds correctly, हमारे दिमाग को सही से उन्होंने पढ़ लिया था। And we had no reply, और हम इसका कोई उत्तर नहीं दे पाए। Gandhi ji in this way, Gandhi ji इस तरीके से टॉट अस, हमें सिखाए, अ लेसन मीन्स एक पाठ सिखाया, इन सेल्फ रिलायंस मीन्स आत्मनिर्भरता का या स्वावलंबन का। इस प्रकार से गांधी जी ने हमें स्वावलंबन का क्या किए, पाठ पढ़ाए, पाठ सिखाए। सेल्फ रिलायंस मीन्स होता है आत्मनिर्भरता या स्वावलंबन होता है। आगे चलते हैं, सेल्फ रिलायंस मीन्स स्वावलंबन मीन्स आत्मनिर्भरता, इंडियन इंडिपेंडेंस मीन्स भारतीय स्वाधीनता, and help to share croppers और जो है इन बटाईदारों की मदद, वर ऑल मीन्स ये सारी चीजें बाउंड टुगेदर मीन्स एक दूसरे से जुड़े हुए थे। <coughs> ये जो सारी चीजें हैं कि मीन्स स्वावलंबन, भारत की स्वाधीनता और बटाईदारों की सहायता, ये सारी चीजें एक दूसरे से क्या हुई थी, इंटरट्विन्ड थी, मीन्स एक दूसरे से जुड़ी हुई थी। तो प्यारे ये हो गया आपका पांचवा चैप्टर Indigo का फुल हिंदी एक्सप्लेनेशन हो गया। आपको एक एक वर्ड की मीनिंग बताते हुए विस्तार से हमने इस चैप्टर के बारे में चर्चा कर लिए हुए हैं। अब उम्मीद करते हैं आपको इस चैप्टर में कहीं पर भी कोई भी समस्या दिक्कत नहीं होगी, इस बात की उम्मीद करते हैं।
अगर प्यारे आपने अंत तक क्लास किया होगा तो कहीं आपको समस्या नहीं होगी। अब हम लोग एक बार फिर से बात कर लेते हैं कि आपको पेड क्लास में एडमिशन कैसे लेना है और पेड क्लास में आपको क्या-क्या चीजें मिलेंगी। तो प्यारे पेड क्लास में आपका कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, means first paper plus grammar पूरी तरह से कंप्लीट कराया जाएगा और ये सिलेबस आपका अक्टूबर के लास्ट तक कंप्लीट कर दिया जाएगा। आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा, मींस क्लास के तुरंत बाद आपको क्लास का पीडीएफ दिया जाएगा। डाउट्स क्लासेस आपकी चलेंगी, टेस्ट आपका वीकली और मंथली होगा, मॉडल पेपर कराया जाएगा, मींस आपके बोर्ड परीक्षा में किस प्रकार से क्वेश्चन पेपर आ रहा है उसका आपको मॉडल पेपर के रूप में पहले प्रैक्टिस करा दिया जाएगा। रिवीजन सीरीज चलेगा। सबसे बड़ी बात प्यार बच्चे यही है कि इस बार आपको पेड क्लास की ग्रुप में रिवीजन सीरीज देखने को मिलेगा। ये वो रिवीजन सीरीज है जिससे हमने पिछले सत्र में 100% पेपर को मैच कराए हुए थे, तो आपको रिवीजन सीरीज पेड क्लास के ग्रुप में ही देखने को इस बार मिलेगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि पेड क्लास की फीस क्या है। तो प्यारे पेड क्लास की फीस केवल चार सौ निन्यानवे रुपए है और ये पूरे सत्र के लिए है जब तक आपकी बोर्ड परीक्षा नहीं हो जाती। ऐसा नहीं कि आपको मंथली पे करना है। और आप पेमेंट कैसे करने करेंगे, आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, भीम ऐप, इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके आप पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं तो जो आपको यहां पर नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको पेमेंट करने हैं। अगर आप इन माध्यमों में से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं तो इसी नंबर पर आपको seven three nine two nine three seven one seven two पे क्या करने हैं, पेमेंट करने हैं। या फिर प्यारे आपको यहाँ पर बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का प्रयोग करके भी पेमेंट कर सकते हैं। या फिर प्यारे आपको यहाँ पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट ले लेना है। उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी number seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको व्हाट्सअप कर देने हैं। व्हाट्सअप करने के बाद आपको एक फॉर्म भेजा जाएगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करने हैं। फॉर्म को फिलअप करने के बाद अगर आपसे किसी अन्य एडिशनल जानकारी की आवश्यकता होगी तो आपको कॉल कर लिया जाएगा इधर से, बाकी नहीं तो आपको 24 घंटे घंटे के अंदर पेड क्लास के ग्रुप में आपको ऐड कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है पेमेंट के रिगार्डिंग या फिर किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो आप इस नंबर पे 24 घंटा फोन कॉल कर सकते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो प्यारे ये हो गया पूरा एडमिशन का प्रोसेस हो गया, किस तरह से आप पेड क्लास में एडमिशन ले सकते हैं। तो प्यारे ये हो गया आपका पेड क्लास में एडमिशन की प्रक्रिया हो गई। अब हम लोग क्लास की ही समाप्ति करेंगे और क्लास की समाप्ति कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ करेंगे। शायद हाथों की लकीरें मंजिल तक ना पहुंचा पाए, मगर आपकी मेहनत जरूर आपका साथ निभाएगी। तो इसलिए प्यारे मेहनत से किसी भी प्रकार की कोई कंप्रोमाइज नहीं करोगे, पूरी जोश जज्बा लगा करके जितना कर सकते हो आप उतना मेहनत करो, क्योंकि आपको अपनी माँ बाप के जो है सपने को पूरा करना है, आपको अपने स्वयं के सपने को पूरा करना है। तो इसलिए आपसे उसके लिए मेहनत और त्याग की आवश्यकता है और उम्मीद करते हैं हमारे सभी प्यारे बच्चे मेहनत और त्याग में कोई कमी नहीं छोड़ेंगे। तो इन्हीं उम्मीदों के साथ जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और सभी Class-12 के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर करेंगे। इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अब इसके इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर के साथ मिलते हैं। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।